बुद्धीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार बलभुति विद्ध्यादे हु मोही हरुं कलेश भिकार जैनुमान ग्यार गुरसागर जैकपी सति मुलोक उजागर रामदूत तुलित बलधामा अन्जनि पूत्र पवन सुतनामा माभी अभिक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन बरन बिराज सुबेसा कानन कुंडल कुंचित केसा हाथ बज और धजा बिराजे कांधे मूज जने उसाजे संकर सुवन के सरिनंदन तेज प्रताप महा जगवंदन विद्यावान गुनियति चातुर ग्रामकाज करिवेको आतुर प्रभुचरीत्र सुनिवेको रसिया राम लखन सीता मन बसिया तुक्ष्मरूपदर इसियही दिखावा बिकटरूपदर लंक जराः भीमरूपदर असुर सहारे राम चंद्र के काज समारे लायस जीवन लखन जियाए श्री रगुभी रहर शिवर लाए रगुपति किन्नी बहुत बढ़ाई तुमम प्रिय भरत समभाई सास्र बदन तुम रोज सगावे असकई श्री पति कंठ लगावे सनकादिक ब्रह्मादि मुनीशा नारद सारद सैत अहीशा जमकु बेर दिग पाल जहाते कभिको विद कैसके कहाते तुमव पकार सुग्री वही किन्हा राम मिलाए राज पद दिन्हा तुम्हरो मंत्र विधीशन माना लंकेश्वर भै सब जग जाना जुग सहस्र जोजन पर भानू लियो ताहि मदुर फल जानू प्रभु मुद्री कामिली मुख माही जल दिलांगी गए अचर जनाही दुरगम काज जगत के जेते सुगम अनोग्रह तुम रेते ते राम दुआरे तुम रखवारे होतन राग्या बिनु पैसारे सब सुखल हे तुमारी शरना तुम रक्षक काहू को डरना आपन तेज समारो आपे तीनो लोग हांकते कापे भूत पिशाच निकट नहीं आवे महाभीर जब नाम सुनावे नासे रोग हरे सब पिया जपत निरंतर हनुमत बीरा संकट से हनुमान छुडावे मन क्रम बचन ज्यान जोलावे सब पर राम तपस्वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे चारो जुग पर ताप तुम्हारा है पर सिद्ध जगत उजियारा साथु संत के तुम रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे अश्ट सिद्धिनव निदिके दाता असबर दीन जान की माता तुमरे पासा सदार हो रगुपति के दासा तुमरे भजन राम को पावे जन्म जन्म के दुख भिसरावे अंतकाल रगुबर पुर जाई जहां जन्म हरिभक्त कहाई और देवता चित्तन धरई हनुमत से सर्व सुख करई संकट हरे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बलबीरा जै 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 हनुमान गोसाई कृपा करो गुरु देव किनाई जो सत बार पाठ कर कोई छूटे बंदि महा सुख होई जो यह पड़े हनुमान चालिसा होय सिद्धि साखी गवरी सा तुलसी दास सदाहरी चेरा की जै नाथर दै महडेरा पवन तनय संकत हरन मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहित रिदय बसं सुरभूप सियावर राम चंद्र की जै रगुविर राम चंद्र की जै पवन सुत हनुमान की जै उमापति महादेव की जै बुरलो भाई सब संतन की जै ओम गणनाथ सरस्वती रविशुक्र ब्रहस्वतिन पंचेतान संस्मरे नित्यां वेदवानी प्रवर्दते हरियोम्मा सहस्तराशीरेखा पुरुखा सहस्तराक्षा सहस्तरापाता सभुमिकुं सरवात्रस्पतवात्यतिष्ठदशांगुलाम् पुरुखा एवे दग्गुं सरवंजत भूतं यस्चवाब्यम्म उताम्रेदत वश्येशानो जदने नाति रोहति एतावा नस्यमही मातो जायाउस्या पुरुखा पादोस्या विश्वा भूता नितरिपादस्याम्रेदंदिवे त्रिभादूर्द्वा उदैत्पुरुखा पादोस्या भाबतपुना ततो विक्वन्व्यक्रामत्साशना नशने अभि ततो विराडजायत विराजो अधिपुरुखा सजातो अतियारिचियता पश्चाद भूमी मधो पुरा तसमाध्यकना सरवाउता संब्रेदंब्रेखदाज्यम्मा पशोस्ताउं चक्रेवा इव्याना राणिया ग्राम्याश्च जे तसमाध्यकना सरवाउतारे चाह सामानी जगनीरे चंदा कुसी जगनीरे तसमाध्यक्नायग्यकना सरवाउता ऊक्रेदंब्रेदंब्रेय। जातमकरताह तेनदेवाय जन्दसात्या रेखायस्चजे जदपुरुखं व्यदतु कातिता व्यकलपयान्ना मुखंगी मस्यासित किम्भावु किमुरुपादा उच्येते ब्राम्मनोस्या मुखंगासित्वावु राचन्याक्रेताह उरूतादस्या जदवैश्या पद्व्याकुशुद्रो अजायतं चंद्रमामनसो जातचकषो सूर्जो अजायतं श्रोत्राद्वायुश्या प्राणच्या मुखाद गनी रजायतं नाभ्या आसे दंदारिक्षा गुशी रश्णव द्योहु समावर्ददं पदिव्यांबु मिर्दिशा स्रोत्रा तधालोकाँ अकलपयान्ना जदपुरुखेना विखादेवा जगनमतन्वतं वसंदो स्यासी दाज्यन गृखम इत्माः शरद्धवे सप्तास्यासन परिदायस्त्रिह सप्तासामिदाग्रेदाः देवा जद्यक्नन तन्वाना अबद्यन पुरुखं पशुमा जगनेन जगनमय जन्त देवा स्तानि दर्मानि प्रदमान्यासन तेहनागं मही मानह सचंद्या जद्रपूरुवे साध्यासं दिवा अखंडा मंडलागारं याप्तमने चनराचरं तत्पदं दर्षितं येना तस्मे स्री गुरुवे नाँ नमस्कार्ण। शिक्षणना संदर्भमा ओश होए पोताना केटलाक मौलिक विचारो प्रगट कर्याशी, शिक्षणनी प्रक्रियाशुँचे, शिक्षणनी पधतीशुँचे, शिक्षणनी परंपरा केवी छे औने शिक्षण मा केवा तो परिवर्तनो अपेक्षित छे, ए बधा मुद्द वो शोई पोताना आगवा अंदाज थी औने आगवा अर्थकटन थी कैंक ने कैंक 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 उछे पुझे बापू पन शिक्षण ने निमित्ते प्रसंगो पात्त कैंक कशुक एवुँ विचारो तेजक दर्शन प्रगट करता रहां शे मन याद आवे छे आज थी पांचेक वर्ष पहला इस्विशन बेहज्यार त्रोणमा सवराष्ट्र युनिवर्सिटी ना परिसर्मा बापू ये शिक्षक नो धर्म साचो शिक्षक धर्म ए मुद्दे खुबज उपकारक बनी रहे शिक्षण जगतने एवु दर्शन प्यक्त करेलू बापू ये जणाविलो के साचो शिक्षक साहितिक होवो जोईए, साचो शिक्षक सांस्कृतिक होवो जोईए, साचो शिक्षक अध्यात्मिक होवो जोईए अने प्राथमिक शिक्षक थी मांडिय अने उनियोसिटि ना शिक्षक सुधीनों शिक्षक मात्र शाजो साधक हो जोई ए इए उपरांत पण बापु ये शिक्षक ने निमित्ते व्यापक भावे शिक्षण ना संदर्भ मा गणि बद्धी मार्मिक वातों करेले आपने जानिये चीए के बापु प्रकृतिये ने प्रोरुतिये मुर्भूत रित्तो शिक्षक छे वयक्तिक शिक्षन थी आरंभाये नी बापुनी शिक्षन यात्रा हवे छेक वैश्विक शिक्षन नीक्षिति जे पहुँची छे बापु पन गणी वक्षत कहता ओई छे के काम तो एज करू छुहूं जे व्यावसाईक कारकिर्दी ना आरंभमा करतो हतो शिक्षक तरिकेनू मात्र वर्ग संख्या वदी चे एटलू छे अने आपने सव एना साक्षी छिए सारुए विश्व एनू साक्षी छे के मुट्टी वाद छे के बापु नी आ प्रेमनी पाठ शाडामा संख्यानो कोई बाध नथी संख्यानो कोई सीमाडो नथी अने एम हज्यारोंने लाखो एवा जिग्नासू विद्यार्थियो बापुनी पासे प्रत्यक्षरिते अथवातो परोक्ष पने प्रेमना पाठ शीखी शाके छे आ बाल वुरुद्ध सवकोई अईया प्रेमना पाठ शीखी शाके छे आ वाद केवानू मन मने एटले थायूं के आ महुवानी राम कथा बापु ये शिक्षणनी जियोज जगवती अनेक शह एवी शैक्षणीक प्रवरुत्यों करती विद्याविहार संस्थाने आपी शे विद्याविहार ट्रस्टू पर बापुनो बहु सहज स्वाभाविक एवो अनुग्रह शे बापुना अनुग्रह थे आपने सवपन अभेशिक्त थाईये तन्य थाईये जैसिया राम राम सच्छी दानन बाम सच्छी दानन राम सच्छी दानन बाम दिने साराम सक्ची दानंद दिने सार राम सक्ची दानंद दिने सार नहीं ताहमों निसा लगे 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 सार नहीं ताहमों नहीं ताहमों निसा लगे सार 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 सापान आने कु प्रकार आखे किया सापान आने कु प्रकार किया सापान आने कु प्रकार आखे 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 किया सापान आने कु प् आहे तो प्रकार रामु सत्ती दानंदे दीने आहे तो प्रकार रामु सत्ती दानंदे दीने शाया नहीं ताह मोह निसान नवले स्वाइ नहीं ताह मोह निसान नवले स्वाइ अनंद दिने स्वाइ आनंद दिने स्वाइ निसान नवले निसान नवले निसान नवले बुल्ये अनुनांजे महाराद के बाप राम कथा के दूसरे दिन कि प्रारंभ में कथा में उपस्थीत सभी कुज्य चरन विदिवित क्षेत्र के आदरणी महानुभाव आप सभी और दुनिया भर में इस्राम कथा का श्रवन करने वाले और अन्य सभी भाई बहनों को व्यास पीट से बुरारी बापो का प्रणा इस पावन नवरात्र के दिनों में इस राम कथा का आयो जन हुआ और मेरी व्यास पीट ने राम कथां तरगत नवरात्र का विशय चुना रात्र को संकेत करती कई पंक्तियां आपको मानस में मिलेगी एक नए प्रकार से आप उसका स्वाध्याई कर सकोगे खूजने के लिए लेकिन मूल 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 रात्रियों का यहां हम दर्शन करेंगे मानस के आदार पर यह दो पंक्तियां जो उठाई गई हैं मोह निशा मोह रात्री के बारे में संकेत करती इसे मोह रात्री के बारे में गोस्वामी जी ने बिलग बिलग रूप में मानस में चर्चा की है इन सबका सारभूत दर्शन हम करने की विनमर चेश्टा करेंगे मैंने कल भी कहा था कि एक पंक्ति बालकांड से उठाई हैं और एक अयुद्याकांड से राम सच्चिदा नंद दिनेशा नहीं तह मोख निसा लवलेशा भगवान शीव अपनी ग्यान पीट से पारवती को जब कथा सुनाने लगे राम कौन है राम क्या है राम के प्रती सती के रूप में पूर्व जन्म में संदेख हुआ था सती को और फिर दूसरे जन्म में वो ही सती पारवती बनकर राम जी से शीव जी से राम के बारे में सविस्तर सुनना चाहती है और बालकान में ये पंगति आती है गो स्वामी जी का सपष्ट मानना है कि राम सत्चित आनंद सूर्या है राम सच्चिदा नंद दिने सा राम सूर्या है और जहां सूर्या है वहां रात्री स्वाभाविक नहीं रह सकते तो राम सच्चित आनंद सूर्या है इसलिए मोहरूपी रात्री लवलेश भी वहीं नहीं रह सकते मोह टिकता नहीं राम के पांस हम जैसे जीवों के लिए तो मोह निसा सब सोव नहीं आ रहा है हम सब तो मोह की रात्री में सोने वाले हैं और संसार के अनेक प्रकार के इस्वपन देखते रहते हैं या निशा सर्वभूता नाम जो भगवत गीता ने बात उठाई है तो ये दो पंक्तियों का आश्रह लेकर हम मोह निशा का आज थोड़ा दर्शन करेंगे एसे नव दिन में जितनी रात्रियों का हम दर्शन कर सकें करने की कोशिश करेंगे अब साहिव रात्री दो प्रकार की होती है ये हम सब का अनुभव है ये कोई मुझे कोई नई बात आपको बतानी नहीं है हम सब उसे में जी रहा है एक रात्री शुक्ल पक्षकी होती है एक रात्री कृष्ण पक्षकी होती है कि शुक्लपक्ष की रात्री में उजाला रोशनी प्रकाश क्रमशह बढ़ता है प्रतिपदा द्वितिया तृतिया चतूर्थी पंचमी शष्ठी सब्तमी अश्टमी ऐसे पूर्णी मां तक हम्तियम यात्रा करते हैं और कृष्णपक्ष में क्रमशह प्रकाश घटता जाता है पिर कृष्णपक्ष की एकम प्रतिपदा थोड़ा कम फिर वितिया तृतिया चतूर्थी करते करते अमा वास्या बिल्कुल निशा घौर गंभीर बन गोस्वामी जी राम चरित्मानस में मोह निशा की ही चर्चा कर करते हुए एक रात्री के बारे में शब्द यूज करते निशा गो प्रताब बानु के प्रसंद हुए पंधन सुम्सुजान एक गोर रात्री का जहां जिक्र है वो अमा वास्या की रात्री के और संकेत है और साहिब कि शुक्ल पक्ष की रात्री में पुर्णिमा तक की यात्रा में ऐसी मन्यता है मन्यता के अनुभव आदमी ज्यादा जागरुत रह सकता है अरे साहे पुर्णा होती आते आते तो ओबर जागरुती आ जाती है इसलिए पुर्णिमा के देन कई लोगों की वृत्यां बहक जाती है इनमें पागलों को खास पुर्णिमा की रात को समंदर ही उचाला नहीं भरता आदमी की वृत्यां भी उचाले भरने लगती है पुर्णिमा की रात्री तक की आत्रा आदमे को ज्यादा सक्री करती है फिर उसमें कोई ओवर हो जाता है तो पागलपन हो अमा वास्या की रात्री ज्यादा तर आदमी को तमस में मूढता में सोये रखती है गुश्वामी जी का अध्वूत दर्शन है कि दोनों पक्ष में प्रकाश और अंधेरे की मात्रा समान है शुक्ल पक्ष में कितना प्रकाश और कृष्ण पक्ष में कितना प्रकाश उसका कोई ठीक से गनीत बिठाएं तो प्रकाश समान है क्योंकि शुक्ल पक्ष में प्रकाश बढ़ता बढ़ता जाता है पुरुनिमा तक और कृष्ण पक्ष में परतिपदा से कम होता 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 हमा वास्या में सुन लेकिन प्रकाश दोनों पक्ष में समान है और अंधेरा भी दोनों पक्ष में समान है यह बिलकुल सत्या है इसलिए गोस्वामी जी बालकांड में लिखते है सम प्रकास तम पांख दुहू पांख दुहू मानी दोनों पक्षमे प्रकास और तम सम है सम प्रकास तम पांख दुहू नाम भेद बिधिक्किन सुरुष्टि के सरजकने विधाताने इनके दो नाम बना दिया कि ये कृष्णपक्ष ये शुक्लपक्ष तो बाप मुख रात्री की जब चर्चा है जो मुलतन नौ रात्रियों की हमारी चर्चा इसमें मुख एक बहुत बड़ी रात्री है बहुत बड़ी रात्री तुलसिदाच जी ने रामचरित मानस में कभी मुख को जंगल कहा मुख विपिन कहा नारी वसंता मुख जंगल है तुलसिदाच जी ने कभी मुख को समस्त रोगों का मूल बताया मुख सकल ब्याधीन तर्द्द्द्द्द्द्ध उत्रकान में गोस्वामी जी कहते मुख समस्त रोगों की जड़ है बड़ा अनुभूत निवेदन है मुख से ही सब रोग पैदा होते है आयुर्वेद के गरंथों में ऐसा मैंने बड़ा है समदोशा जब तक हमारे शरीर में तरी दोश समान होते हमारे शरीर में अगनी तत्व समान होते समधातू मलक क्रिया हातू और मलकी क्रिया जब तक समान होती है मन, इंद्रियां और अंता करण प्रसन्न रहता है वो ही स्वास्थिकी परिभाषा आयुरुवेद ने बताई हम निरोगी कब माने जाए जब हमारा मन प्रसन्न हो हमारी सभी इंद्रियां सुचारु रूप में विवेक से संयम से व्यहवार करती हो हमारे शरीर में वात पीत कफ इत्रिदोश सम हो अगनी सम हो उसको हमारे आयुरुवेद के मनीशियों ने निरोगीता का प्रमान माना है चलो कोई आदमी के शरीर में वात पीत कफ सम है धातू सम है मलक्रिया ठीक हो रही है और अगनी भी ठीक है लेकिन सबसे बड़ी निरोगाती निरोगीता का प्रती है मन प्रसन्न हो मुख में क्या होता है मुख की रात्री में क्या होता है मुख का एक बहुत बड़ा लक्षन समझ लिए, मुख में हमारा मन हमारे हाथ में नहीं होता, दूसरे के हाथ में होता, इराम चरित मानस का दर्शन कृप्या, उस पर सोच येगा, बड़े-बड़े महात्मा, बड़े-बड़े, हमारे संत लोग जब बहुत बड़ी, शंगारिक और अलंकारिक भाषाम बोलते हैं, तब अमला आत्मा, विमला आत्मा, ऐसे महात्मा लोग जब होते हैं, वो भी मोह ग्रस्त होते हैं, ताब सबसे बड़ी मोह की मुश्कील है, कि उस समय हमारा मन अपने हाथ में नहीं होता है, ऐसा मानस का एक सुत्र है, साथ मानस मोह पर तो पूरी एक कथा हो सकती है, इतना बड़ा विशाल अध्यात्मिक इस सब्जेक्ट है, मानस मोह उस पर एक, लेकिन विशाई जड़ा कठीन जटील हो जाएगा, लेकिन फिर भी मैं सरल करने की कोशिश में रहता हूँ, एक तो हिंदी में बोलना है, सब्जेक्ट इतना कठीन हो जाएगा, तो फिर ये हमारे आजू बाजू ना गामना लोक वाएवाएनू सून तसे, इसलिए मैं जितना हो सके सरल करने की कोशिश करूँगा, मुनी मोह मना हाथ पराइए। मैं आपको परारत ना करूँगा, मैं उसमें पूरा तो नहीं जा पाँँ, लेकिन यदि मोह की परिभाशा ठीक से समझनी हो, तो रामचरित मानस के बालकांड का नारद विमोह प्रक्रण एक बार पढ़ लेना। पूनी नारद तुलसिदाजी भी यही शब्द प्रयोग करते हैं। पूनी नारद कर एजी मोह अपाराः। नारद मोह नारद विमोह प्रसंग मानस के मानवी मन का जो दर्शन कराता है अध्भूत। पारवति को बहुत संदेख हो गया जब भवानी ने संदेनी अश्चरी हुआ। कि जब शंकर ने कहा कि एक बार नारद जी भगवान को श्राप देते हैं। मेरे गुरू नारद मेरे सद गुरू वो कभी श्राप नहीं दे सकते भूल वही होगी तो शंग विष्णू की ही होई होगी मेरा गुरू भूल नहीं कर सकता गुरू पक्ष लेती है। मुनि मन मोह आचर जबहाँ मुनि के मन में मोह यह मुझे आश्चर यह हो रहा है। सुनु मुनि मोह ओ इमान ताके ज्यान बिराग रिदैन गिच्वाग। माया बिवस भयवु मुनि मुधा। तो बाप कुछ बाते समझे। मुह का पहला लक्षन है, मुह रात्री का पहला लक्षन है, हमारा मन दूसरों के हाथ में चला जाता है। हम अपनी निजता में सोच नहीं पाते हैं। हमारा मुलिक चिंतन समाप तो हो जाता है। जिसे किसी का धन दूसरों के हाथ में चला जाए, क्या स्थिती होगे। शोशन करने वाली व्यक्ति के पास किसी का शरीर चला जाए, क्या स्थिती होगे। सबसे गंबीर मामला तो मन का है, मन दूसरे के हाथ में चला जाए। तब हम रोगी हो जाते हैं। विक्षिप्त हो जाते हैं। मोह का प्रसंग ठीक से समझने के लिए मैं रिक्वेस्ट करूँगा, प्रार्थना करूँगा। आप राम का था बहुत पढ़ते हैं, सुनते हैं, नार्थ मोह के प्रसंग को अपने डंग से पढ़िएगा। और मानवी ये मन के बारे में सोचना हो, ठीक से समझना हो, तो अरन्निकांड में मारीच का प्रकरन ठीक से पढ़ लेगा। मानवी ये मन का रूप जो मारीच के प्रसंग में दिखाए देता है, अन्यत्र कहीं नहीं दिखाए देता है। हमारी आज़े। एक-दो मेने नाम का किनकन कर लेव इज में कुछ निकला का जाज में। हैं उहा गोलज्ट, हैं थो नहाग रोल्यार जेए फिवाइजे ही यहागerson नहागे, जागेया जिए जागे जागे़ ilन ज्यर ऐति नहागो ऐसे बीडे़ जाके लागेद कर दो दौकिए कुछलोल खंति हाथ इस डिए जयातिर खंति है भुआ झाल्ज कंग्सिए एक दो मिनित भगवन नाम का श्रेकर फिर में अपना दोर साथ लो स्री राधे गोविंद भजमन श्री राधे स्री राधे गोविंद भजमन श्री राधे गोविंद भजमन श्री राधे स्री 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 राधे गोविंद भजमन श्री राधे देड़ बनादे, शीरा दे, वो लिन्द, मलवनय शीरा दे, शीरा दे, वो लिन्द, जोक्त्यान शीरा दे, वो लिन्द, बजमन स्री आदे बजमन स्री आदे चर्चा चल रही है बाप मोह में हमारा मन मानसकार कहते हैं दूसरे के हाथ में होता है प्रगंभीर दर्शन है गोस्वांति का और ध्यान देना तभी हमारा मन निजता खो देता तो मैं आपसे निविदन कर रहा था कि मारीच के प्रसंग में मानवी यह मन का निरूपण सोचे मेरी व्यासपीट को इतना समझ में आया है गुरू कृपण से मानवी का मन बहुरूपिया है मानवी का मन जैसे गीता ने कहा चंचलम ही मना कृष्णा बहुत उसमें चंचल्य पना है मानवी का मन भागता बहुत है मारीच कभी स्वर्ण म्रुग बनता है कभी कुछ बनता है कभी कुछ बनता है इसलिए अरन्यकांड में मारीच का दर्शन आप करोगे तो भगवान राम स्वयम मारीच के लिए दो शब्द का परस पर विरोधी प्रयोग करते हैं और आश्चरी होता है कि राम एक ही प्रसंग में एक ही व्यक्ति के प्रती ऐसा संबोधन आश्चरी है मैं एक क्षण पहले एक आदमी को कहूं कि यह आदमी बड़ा प्रेमी है बड़ा भावक भावक है बड़ा सज्जन है और उसके बाद तुरंट उसको कह दे या जाए कि यह तो बहुत बड़ा खराब आदमी है और ऐसा संसार में हम करते हैं सनम गोताद गरे आपके जमान कोन यार लेकिन जाए से पीट दिखा दे और जाए तो कहें वह यह तो सब के सामने बोलना पड़ता है बागी कुछ नहीं है इमान भी यह मन का एक रूप है मारिच के बारे में भगवान राम का एक वक्त अव्यमानस में लिखा गया अंतर प्रेम तासु पहिचाना अंतर प्रेम तासु पहिचाना भगवान राम मारिच के अंतरिक प्रेम को पहिचान करके उसको कितना फाइदा दे देते है इसका मतलब यह है कि राम जी कहते है मारिच बड़ा अंतरंग प्रेमी है अच्छा संब्दान अच्छा वक्त तब मारिच को का बड़ा प्रेमी है और जब मिर्ग को मार कर भगवान लोट रहे हैं तब कहते हैं मारीच खल है एक और मारीच बड़ा प्रेमी है दूसरे तुरंत कहते हैं राम का वक्त भी सही है क्योंकि एमानवी ये मन के दो रूप है एक ख़ण पहले हम प्रेमी होते हैं दूसरी ख़ण हम खलता में डूप जाते हैं क्योंकि भगवान ने देखा कि मारीच मैं उसको मारने गया तो भागा और देखता है राम की ओर ये मानवी के दो मन का रूप है हम मंदिर में जाते हैं तो देखते हैं राम की मुर्थी की ओर भागते हैं संसार की ओर ये मारीच का लक्षा है हम जाते हैं कथा में तो कोई ऐसा नहीं करते हैं लेकिन हम कथा में जाते हैं तो कथा का दर्शन करने के लिए लेकिन यहां तो ये सब भागते हैं ऐसा में नहीं कोंगा अंत्रिक स्थित्य आप जाने अपने लेकिन ये हमारे दो रूप नहीं है साथ हम किसी व्यक्ति को मिलते हैं बातचीत करते हैं उनको देखते हैं उनसे चर्चा करते हैं लेकिन हम हमारी दोट हमारा भागना कहीं कोई दूसरी तरह हमें खींचे जा रहा है ये विक्षित मन का परीचे है और कभी भगवान पतन्जली ने कहा कि विक्षिप्त मन का मन के कुछ कारण है इनमें एक कारण है जीव की निर्जीवता हमारी निर्जीवता आख हमारे मन को मोह में विक्षिप्त कर देती है निर्जीवता का अर्थ मरा हुआ नहीं हमारा में जो हमारे में कुछ था वो कम हो गया मंत्र पर श्रद्धा थी सद्गुरु पर श्रद्धा थी शास्त्र पर श्रद्धा थी इष्ट पर श्रद्धा थी भाई पर श्रद्धा थी बाप पर श्रद्धा थी बेहन पर, पत्नी पर, पडोशी पर सब पर हम शरद्धा और विश्वास से जी रहे थे लेकिन ये विश्वास कम हो गया, शरद्धा कम हो गई इतनी निर्जीवता जीव में आई और इस निर्जीवता मानवी मन को विक्षिप्त कर देता इसलिए सुर्दास दी अंद आँखों से कह रहे हैं बरोसो द्रड़ईन चरण जब भी इश्ट पर से हमारा बरोसा कम होता है, हम निर्जीव होता है चैतन ने कम हुआ निर्जीवता का अर्थ यहाँ मरा हुआ नहीं लेकिन विवकादन जी ने कहा था कि विश्वास ही जीवन है संशय मौत तो विश्वास का चले जाना निर्जीवता ही तो है हम और आप सब के जीवन में घटना कि हमारी किसी व्यक्ती पर एक भरोसा होता है वो कम होने लगता है तब हमारा मन उसके बारे में और हर बारे में विक्षिप्त होने लगता है इसे कुछ कारण महापुरस्व ने बता है एक कारण तो मन का विक्षिप्त तकता का बता है रोग आदमी रोगी होता है तो मन उसका विक्षिप्त होता है उसको कहीं चैनने कुछ अच्छा नहीं लगता पहले कि पानी लाओ पानी तो नहीं पानी नहीं पिता अफिक दाफा मननना फडिए को लोग वными डूर्पो Radi अधु the people डूर्पोतだ क्यामा कोफी नी तीकडी नाको तीकडी नाक है के अजी खान औ और अब अभीक उप कहीमन आप सब के क्害वक रोग मान भी मन omन Uzana बद्ध हर कुई तिस फवी बना वी तारा घरवाला ये बनावी इतने बनावी सके बिजु कोई बनावी दनो सके आखा जगत महां कोई कोई ने बनावी सकतो है तो नजीक नूज बनावी सके बिजा कौन बनावी सके इतने यने बनाई वन तारी कौफी यने बनावी चे थानू मनो पीले मानवी मन रोग के कारण विक्षित होता है यह कितना अकाट की दर्शन है साहग मगनी दालनों शीरो किरे होई के वो सरस्त था है था ही तो एक दीवज रसोड़े बनाऊ जो ए भाई जो वच्चे कई दो मारा बाप कता तो सांबलो तमें सांबल सोड़ सांबलता जरे जो हूँ बोल तो बन थवानों न थी तमें कहीं सांबलो वनु बन करवान नगी एटले आतो मुदू चाह पाण अहीं जे कथा श्रवन करवावे इमारा बाप भोजन के रावगर न जाए जैपि पारे काई शुलमा बध्दा माठे प्रसाद नी व्यवस्ता अधे महानो माठे थोड़ी क्यूद ना थी व्यवस्ता मात्र फर्क थे मेहानों नी व्यवस्ता कॉलेद न आप त्या शे ऑफ उन बने त्या सुधे पषिया मारो आदेशन थी अम नहीं मानता पन आदेश छेऊ नहीं मानता कोई मुश्केली होई तो प्रैक्टिकल था उजी प्रसाद ले जब साए भजन अने भोजन नो आप प्रेम यगना से तो बाप हम चर्चा कर रहे हैं अच्छी से अच्छी चीज भोजन में बनी हो लेकिन रोग के कारण मन विक्षिप्त होता है सब उसका टेश स्वाद लेते हैं और हम उसमें दोष निकालते हैं ये ठीक नहीं ये ठीक नहीं ये ठीक नहीं रोग के कारण मन विक्षिप्त हो जाता सत्व कम होने के कारण निर्जीवता आती और निर्जीवता के कारण मन विक्षिप्त होता है बार बार किसी चीज पर किसी के चड़ाने पर ब्रांती पैदा होती है तब हमारे आचारिय चरन कहते हैं मन विक्षिप्त होता है हम ब्रांत मूलत नहीं है संग हमको ब्रांत कर देता युवान भाय बेहनों को मेरी खास प्रार्थना है कि संग करने से पिले बहुत सोचो निर्मान मोहा जित संग दोशा हत्म नित्या विनिवृत कामा द्वंदेर विमुक्ता सुख दुख संग ने संग कंपनी सौबत इस संग की इतनी महिमा क्यों है इतना विज्ञान आगे बढ़ चुका है इतनी सोच लोगों की इतनी फिर भी संग में लोगों कि रुची कम नहीं हुई दिन दुना रात चौगुना मेरा अनुभव और आपका अनुभव कहता है बढ़ती जा रही है क्यों वाई और आज लाइव टेलीकास्ट होता है घर में शानती से बैठकर आप सुन सकते हैं फिर भी यह बीड क्यों कई लोग मुझे कहते हैं पहले शुरू शुरू में कहते हैं बढ़ यह लाइव टेलीकास्ट होगा तो बीड कम हो मुझे बीड से क्या लेना देना है साथ पांच सुने के पांच लाग सुने, लेकिन मेरा अनुभव कहता है, कि लोग तो आते ही है, वरना गर में सुन सकते हैं, यहां इतनी गर्मी है, घर में तो शांती से सौपे पर बैठ कर सुन सकते हैं, कैसे भी बैठ कर सुन सकते हैं, बीच-बीच में चाय पी सकते हैं, कर सकते हैं अमारे कछ ने काफियो गाता अलाभ भायो जे काफियो ग्यूट बढ़ बद्धू करें ही काफियो गाय थार्मनी उपर ने इता जेने में बेजना अए अवा परस्था अंभाय चो अचो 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 ऑडिपाश वुष्रू करें भर बोली पश उड़ करें डाए यह जड़ा चाहिला जबाबों के लिए चाहिला अगे साब चलता है गर में बैठकर आप ऐसे भी कर सकते हैं क्यों लोग से एक बस तु पक्की हुई है कि सत्संग से कुछ कितनी मात्रा में हो रहा है हम नहीं दावा करेंगे लेकिन कुछ अच्छा हो रहा है क्यों आते साहब लोग क्यों आते मेरी समझ में नहीरा जैना कि बार-बार में बोलने वाला मैं रेक को कहता आठ दिन होता है फिर हमारा लोग का फिर हम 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 दूसरी जगह शुरू हो जाता है और लोग इतने आदर के साथ क्योंकि लोगों को पता है कि ऐसी सौबत होती है तो हम ब्रांत हो जाते हैं दिक ब्रांत दिशा छुट जाती है रास्ता हमारा बिगड जाता है ब्रांती मानवी को विक्षिप्त कर देती है और रात्री के अंधेरे में ब्रांतियां बहुत होती है गामड़ाना लोको ने आपने बदान को आंकड़ानू जाड़ोई ने आपने को मानस बेठो यूलागे ब्रांतिया रात्री में मोह की रात्रियों में ब्रांतियां बहुत होती है जित संग दोशा युवान भाई बेनों के लिए खास संग दोश कथा प्रेमी परिवार का एक युवान लड़का लंडन में पढ़ने के लिए तो कहता है कि मैं जहां बेड़ता हुआ चारों और लोग शराब पीते हैं चात्र भी शराब पीते क्या करों बोलें संग मत बिगड़ने देना सौबत में लिप्त मत होना अपने आपको संभा ले रखना संग बिगाड़ देगा और शुबसंग के कारण व्यक्ति बच जाता है कितने युवान लोग बच जाते हैं संग का ध्यान तक अपना प्राचीन गुजराती भजनों मा पन एज बेदाल मुख थी मीठां बोले बेदाल मुख थी मीठां बोले ये निवानी मा वरमंड दोले वीरा मारा वेदाल नो संग ना करे वीरा मारा वेदाल नो संग ना करे तजमन हरी विमुखन को संग में वैसे मेरे देखे मुझे लगता है कि आदमी इतना खराब नहीं संग उसको बहुत खराब कर देता है इसलिए तुलसी मानस में आग्रख करते हैं करहू सदा सतसंग और सतसंग का आरती इतना संकिर्ण भी मत करना कि कोई कथा वाचक कथा कह रहा है रहे हूं सुनते हैं कोई भगवच चर्चा करते हैं कोई दर्मचर्चा ये तो है ही सतसंग किसी भी शुबतत्वों का संग जो विश्व के लिए मंगल कारी हो ऐसी कोई स्थिति का संग सब सतसंग है मैं तो कविता का पठन पाठन भी सतसंग मानता हूँ संगीत की चर्चा भी सतसंग मानता हूँ साहित्य की चर्चा सत्संग मानता एक चित्र कला में कोई डूबता है सत्संग यह सत्संग जो उसमें डूब कर अपने मन को प्रसंद कर सकता है तो बाप मुल तो चर्चा है मुख में हमारा मन दूसरे के हाथ में होता है इसलिए हम विक्षिप्त है रोग मन को विक्षिप्त करता है निरजीवता मन को विक्षिप्त करती है संग के कारण हमारा ब्रांत दर्शन हमें विक्षिप्त कर देता है प्रमाद आदमी को विक्षिप्त कर देता है प्रमाद व्यास जी ने तो प्रमाद को मृत्यू की संगिना दी है आदो वही मृत्यू प्रमाद मौत है प्रमादी आदमी विक्षिप्त होता है खुद को कुछ करना नहीं दुनिया में मेरे देखे तीन प्रकार के लोग हैं बोलने वाले, मानने वाले और जीने वाले कुछ लोग बोलने वाले होते हैं बोलते हैं, वो भी ठीक है, अच्छी बात कुछ लोग मानने वाले हैं, बोलते हैं और मानते भी है लेकिन वहाँ उसकी सीमा आ जाते हैं कुछ लोग हैं जो जी लेते हैं ज्यादातर हम लोग बोलते रहते हैं गांधी जी क्यों असर कर जाते थे क्योंकि जीने वाला आद्मी रहा एक आदमी दुकानदार के पांस गया दुकानदार ने पूछा, क्यूं आये हो, कुछ लेने आये हो, क्या चाहिए, गोले लेने नहीं आया हूँ, तेरे से जो ले गया था, वो वापस देने आया हूँ, गोले क्या ले गया हूँ, गोले कीड़े मारने की दवा, तेरे से मैंने ली थी, वो लौटाने आया हूँ, क क्या करोगे फायर ब्रिगेड के जहां सब रहते वहां ही आग लग जाएगी फिर क्या करोगे केवल बोलना रहा कुछ लोग हैं मद्ध में पहुंचे बोले माने कुछ लोग जो जी रहे हैं प्रमाद से आदमी का मन विक्षिप्त रहता है छोड़ो मुन ही मौह मन हाथ पराए मानवी का मन दुसरों के हाथ में चला जाता है मैं आप से निवेदन करके आगे पर दूसरे का मन उधार लेना भी मत और अपना मन दूसरे के हाथ में देना भी मत अपने मन को संभा लो तोरा मन डर्पन कहला तेरा मन तू रख और यदि देना है तो भगवत गीता में एक भिक्षुक ने मांग की है कि वह तुझे तेरा मन देना है तो और को मत देना मयेव मन आधत तेरा मन मुझे दे श्री व्रिंदावन की व्रजांग नाहें अपना मन किसको देती है मुरारि पादार्पित चित्त वृत्ति दध्यादिकम्मोह वशाद भोचद गोविंद दामो भरमावे दूसरे को मन देना नहीं दूसरे के हाथ में मन गया मोह मार देगा और दूसरे के मन से जीना नहीं जो करना अपने मन से करो हो डावा डोल हो तो शास्त्र को पूछो अनुभूत महापुर्शो को पूछो सद्गुरु को पूछो क्योंकि तेरा तोरा मन पर कहला है भले दूरे साहे करों देखे और रदीशारे कुरान दर्द पर करते लाद कोई कहे हमारे मन को कि तुम ये करो ये धर्म पालो कोई कहे ये धर्म पालो कोई कहे मंदिर में जाओ कोई कहे मस्जिद में जाओ कोई कहे गुरुद्वारा में जाओ हाँ ये सब अच्छी बात हैं लेकिन करियो अपने मन की सोच के मताबिक वरना धर्मांतर हो जाएगा नकाबे को जाते है नबुत खाने में भटकते हैं तो करते हो क्या जहां तुँ पाव रखते हो वहां हम सर पटकते हैं जहां मेरा महाजनों ये इनगता सपन था जहां मेरा शास्त्र मेरा सदगुरू जना हाथ मां मारी नाड छे मारी नाड तमारे हाथ अरी संभाजो मुझने पूतानों जानीने प्रभू भबाद नकाबे को जाते हैं नबुत खाने भटकते हैं जहां तुम पाव रखते हो वहां हम सर पटकते हैं हम वहीं जीते हैं हमारी निजता में है किसी से उधार पैसे लेना अच्छा तो नहीं है उधार ले उपड़े के आपने कोई गमें तो नहीं कई लोगों का तो यह स्वधर्म होता है यह बात और है कि उसका उधार ही लो बस लेकिन उधार पैसा लेना भी ठीक नहीं उधार किसी की बस्तु लेनी ठीक नहीं लेकिन हम इतना समझने के बाद दुसरों के दोश उधार क्यों लेते हैं दुसरे का दोश उधार लेते हैं दुसरे का मन लेना खबर है उसका मन कैसा है इसलिए कभी लोग कहते हैं तोरा मन दरपन कहला मन ही देवता मन ही इश्वर मन से बढ़ान पगवान स्री कृष्ण ने अपनी विभूती की परंपरा में मन को अपनी विभूती के रूप में चुना है मन मेरी विभूती है इंद्रियों में मन मैं हूँ तल में मन है शिवसंकल्पमास्त। मन ही देवता मन ही इश्वर मन से बढ़ान को मन उजिया जब जब फैर जग उजिया रहा हो जग से चाहे भागन पावी मन से भागन पावी तुरा मन दरपन कहले लाए तुरा मन दरपन कहले लाए तो हमारा मन मोह के कारण दुसरों के हाथ में चला जाता है और फिर इस मोह ग्रस्तता के कारण हम इतने मूढ इतने अग्यान और हम अग्यानी हैं हम मूढ हैं वो समझ में आ जाए तो तो आदमी को ग्यानी होने में देर कितनी लगती लेकिन ये दूसरे के हाथ में गया मन फिर आदमी को खबरनी क्या से क्या बना देता है तो मौह निसा सब सोव निहारा मौह की रात्री में हम साब सोव हैं तो मान भी ये मन और मौह का रूप यदि देखना है तुम इसी से आगे वड़ा की नारद प्रकरण पढ़ना और मारीच का प्रकरण पढ़ना वहां हमारा मन कभी प्रेमी दिखता है कभी हमारा मन खल दिखता है वरना भगवान ऐसा वक्त अब नहीं देते हैं लेकिन ये मारीच के मन के बारे में वक्त अब्या है तो जहां सुर्य है वहां रात्री नहीं एक मात्र हुपाए हैं मुख निशा से मुक्ती का और वो है रामदर्शन रामदर्शन जब बोल रहा हूं तब भी संकीर न अर्थमत करना कृपिया मैं व्यास की गोद में बैटा हूं इसलिए बहुत विशालता से कहना चाथ हूं विशाल अर्थमे राम है यहां दशरत का पुत्र राम बना इससे पहले भी राम था वो राम द्रवाँ सो दशरत अजीर विहारी वो तो इश्ट है लेकिन राम तो आदि यंत को उजा सुन पावा मतियनु मनुमान निगम असगावा बिनु पद चले सुनई बिनु वो राम तत्व की बात है जो बिना पैर चलता है सुनई बिनु काना बिना कान सुनता है कर बिनु कर्म करे विधिनाना आनन रहित सकल रसभोगी बिनु बानी बक्ता बढ़ जोगी राम का सुरज निकल जाए तो मोह की रात्री का नाश हो क्योंकि तब तक हम सब मोह निशा में सुए हैं कितना भी बुद्धिमान आदमियों सपना देखता है तब सपना तो उसको सच ही लगता है कोई बुद्धिमान और मनो बिज्ञानिकों ने बहुत में गत-कता में भी कह रहा है मनो बिज्ञानिकों ने बहुत खूज किये सपने के बारे में कि आदमी को सपना कितने कितने लोगों की जांच पड़ता अलकी एक वक्त भी उनका मैं गतकता में भी कह रहा था कि कोई आदमी सोया है आंखे बंध है पापन बंध है और अंदर का गोलक बहुत हिलता हिलता आपको देख रहा है तो समझना अईसा मानस विदों का एक वक्त अव्या सोया हुआ आदमी और अंदर का गोलक हिलता हिलता हो बहुत हिलता हो तो फरिक्षन किया है ऐसा कि वो सपना देख रहा है एक ऐसी पधती डेवलप हुई है जो सपनों के बारे में जांच कर कि सपना क्या है हमारे हर एक दर्मों में सपनों की कथा है बड़ी प्यारी कथा है जा इन दर्मों में है रामचरित मानस में तो कितने कितने सपनों की चर्चा गो स्वामी जी ने खैर मैं आपसे निवेदन कर रहा हूँ कि मुख निशा सब सोव निहारा मुख की रात्री में हम सब सोये हैं इसलिए बहुत सपने देख रहे हैं और सपने जब सपने में होते हैं तब सच ही लगता जागने के बाद हम कहते हैं कि यह तो जुठा था बिलकुल बेकार था लेकिन अपना सच ही लगता है वह छोटी सी कहानी में पहले कहा करता था न कभी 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 कि एक आध्मी में सपने में बैंक तोड़ता है बैंक लूटी उस ने सपने में और रंगे हाथ पकड़ा गया पकड़ लिया गया सपने में सब सपने में पुलिस ले गई अदालत में मुकद्दमा चला छे माईने की जैल हुई सपने में सब क्योंकि सपने में बहुत कम समय में पुरी जिन्दगी जी जाती है बैंक लूटी पकड़ा गया मुद्दते हुई जैल में से बार-बार अदालत में लेते फिर जज्जमेंट आया छे मैट की जैल मिली एक दिन तीन महीना पूरा हुआ जैल का और फिर उसको खबर नहीं किस गुस्सा आ गया तो जैल में तुफान किया पुलिस बीच में आई तो पुलिस पर हाथ उठाया अन्य जैल जैली केदियों पर उसने हाथ एकदम प्रहार किया गुना किया और उसको डंडे से पिटा गया जैसे एक बार दो बार तीन बार डंडा इस केदी को मारा तो एकदम चिला कर जाग गया पत्नी भी सोई थी उसने काई कि क्या है सोई रहो ना क्या चिला ते क्यों मारा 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 कि किसने मारा मैं तो तुमने काले मेरे ता अज मैं क्या हाथ हूप पेड़े हुज़े खुटे खुटे आक्षे को सुख करो जराब तो सच्चनो आधर करो तो बोले क्यों चिला आते हो किस ने मारा क्या हुआ बोले मुझे पुलिस ने मारा कहां मारा कहां पुलिस है हुआ क्या तब उसने कहा कि मुझे सपना आया सपने में मैंने बैंक लूटी कोई दी गया सो बैंक मा बेतर ने बैंक लूट वागया ने लेफ केस्ट ने बदन करें पईसा लाओ पईसा लाओ पईसा लाओ अथंचा कि ना खो हाथ हुचा किनना को बैंक मैंने जर कि तो कहीं बांदों ने पईसा लई जाओ बंदुक काले बता भी जा जो फिर क्या हुआ बुले बैंक लुटी में रंगे हाथ पकड़ा गया मुकद्दमा चला छे महीने की जेल पड़ी में जेल में था तीन महीने की जेल पूरी हुई बीच में खबर नहीं मुझे क्या तुफान चड़ा तो मैंने पुलिस वालों पर भी आथ उटाया अन्य कैदियों को भी मारा तो पुलिस ने मुझे बहुत मारा और में जाग गया अब प्रश्ण मेरा ये हैं अपनी पत्नी को वो पूछता है कि मेरा एक ही प्रश्ण है बोले क्या कि मैंने तीन महीने की जेल भोगी तीन महीना बाकी रह गया उसका क्या पत्नी ने का सो ये रहते ना तो छे मैने भोगनी पड़ती जाग गए तो तीन मैने मा निकल गए आदमी जागता है मौह निसा सब सोव निहारा देख ये सपन अनेक प्रताथ जागरूती के लिए कथा है क्रश्न मुर्ती जैसे महान मापुरूष ने एक ही बात कही जागरूती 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 बस आदमी जागता रहे, सावदान जागता मनी शावदान रहे, होश में रहे हम मुख में इतने डूबे हैं कि मानते हैं होश में हैं लेकिन होश में नहीं है तो गुस्वामी जी इसी अर्थ में मुख निशा की चर्चा करते हैं मुख निसा सबसोह निहारा मुख निसा सबसोह निहारा अदेखे सपन अनेक प्रत्राणा राम सल्चिता नंद दिलेशा मुख के कारण हमनेक और सपना क्या है राम चर्च मानस ने सपने की चर्चा करते हुए कहा कि मुमा कहाँ मैं अनुभाव अपना असत हरी भर्चन जगत सबसोह यह जगत तो अपना है और सपना जब तक सपना होता है सच होता है जागने के बाद वो गलत सी तो हम सब संसार की रात्री में सोय हैं तो मुख की रात्री एक अंधेरी रात है उस रात्री से प्रभु की दर्शन राम का सुर जूगे राम नाम का सुर जूगे तो हमारी मुख रात्री से हमें मुक्ती मिलें राम सच्चीदा नाम नाम नहीता मुख निसा लव जिसा तो भगवान परमात्मा राम अल्ला इश्वर जो नाम दो कोई परम तत्व परमसत्य एक बाजू कोई आदमी तुमारा रक्षक खड़ा हो तो कोई इधर से मार देगा वहां से वो आए इससे पहले वो मार दे वो सकता है संभाव ना है ठीक है इधर कोई रक्षक है तो कोई इधर से मार देगा इधर का रक्षक है तो कोई पीछे से मार लेकिन चारों और कोई रक्षक हो तो संभाव ना है आपको कोई मार नहीं पाएगा राम नाम और राम दर्शन व्यक्ति का चारों और का रक्षक है चारों और से रक्षक होती इसलिए चारों राम नाम की रक्षक हो इसलिए राम नाम को बार बार रटना होगा एक दिया सली को आप जलाओ और पिर बार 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 घुमाओ तो वर्तूल का आकार हो जाता है मैंने कल कहा कि रामाएन गर्बा है और मैंने यह भी कहा कि यह मेरा गर्बा मैं विश्व के चोक में रख रहा हूँ सचराचर के चोक में रख रहा हूँ इस नवरात्र में लेकिन उसका आकार तो लंब चोरस है गरबा तो गोल होना चाहिए लेकिन रामायन को हमने रामायन के साथ हम इतने गुमते रहे गुमते रहे गुमते रहे तो मेरा गरबा भी वृत्ति के रूप में गोलाकार हो चुका जितना आप गुनो जितना आप रटो जितनी आप आवृत्ति करो वृत्तुलाकार हो जाओ इसलिए माला के मन के भी गोल है और माला का मूल रूप भी गोल है चारों और से सुरक्षा यदि आदमी को चाहिए अपने मन की रक्षा करनी है अपने चित की रक्षा करनी है अपने बुद्धी की रक्षा तो हरी नाम इसलिए गुस्वामी जी राम चरित मानस में कल हम वंदना प्रकरण आपके सामने रख रहे थे उसमें आगे के प्रकरण में राम नाम की बड़ी महिमा गा रहे नवदोहों में मोह की रात्री से हमें जागना खें तो एक बहुत सरल उपाए है अरी नाम नहीं कली करमन भगती बिवेक राम नाम अवलम नंबर शंकरम शंकराचारियम केशवं बादरायण सुत्रभास्यक्रितों वंदे भगवंतों पुना पुना भगवान जगद्गुरु आदी शंकराचारिय भी कहते हैं इतने बड़े दार्शनिक महापुरु शंकर के उतार एक बार जैजेकार करें बोन ये जगद्गुरु आदी शंकराचारिय भगवान की आराहारक महादे शंकरम शंकराचारियम केशवं बादरायर ये भगवान जगद्गुरु आदी शंकराचारिय वो भी कहते हैं जागना है मोहरात्री से तो एक उपाए है राम का दर्शन हो जाए या तो राम हमें देख ले कोई आदमी सोने के तैयारी में हो और बड़ा आदमी उसको देख ले न तो जाग जाएगा ये बाप उनकबर पड़ी कि मैं सोया हूं तो तुरंट जाग जाएगा अथवा तो वो किसी बड़े को देख ले मैं कहता हूं तो मुझे बड़ा मत समझता प्लीज मैं तो ऐसे ही हूं कि आपका आदर है इसलिए कि मैं मैं कता में कहीं दिए यहां तो अच्छा है कोई सोता नहीं है अमा कितला सुझ जाए तो मन खबरे हूं पड़ा पर लगभग कोई सो तू न थी इतली प्रभून इकरुबाद अचकल भगवान की कता में बड़ा अच्छा हुआ कि बारा तिरह तो सो जाते थे दो तिन जागते थे अब अच्छा है कि लोग जागरूती से सुन रहे हैं और मैंने तो कहा है नहीं कि आपको कथा में निंदा आए तो भी कथा में आओ क्योंकि कथा कभी न कभी जगाएगी कर में सोगे तो कौन जगाएगा गर वाले तो समझ आप लेगे ताक पाईड़ा नहीं करें एकान। गोदू वजया उढ़ारी देश। आप अपने फूटेला यह वाके भूता रह शूर्ज उगयों के नहीं जोवा मैंट गोदू उगरता नहीं हूता फिखें लगदा इंवा कान। तो काना मातिया मां अंगली बार कर दिए गरम लागे तो हम जबानुक सूरज होगी क्यों से शाइब नहीं तो बड़ पदे आमने इस पासे शूरी आप प्रमादी मृत्यु से सब राम दर्शन जगा पाएगा क्योंकि वो सूरज है अथ्वा तो राम नाम व्यक्ति को जाग परुत रखता है भजगो विन्दा महा पूर्शने हरी नाम की और मैं यह नहीं कहता कि राम हो आप जिस को मेरे राम के बहुत नाम है तो नहीं कली करमा ना भगती बिवेदे को राम नाम अवलंबनगे। हरी नाम की बड़ी महिमागो स्वामी जी ने गाई। कहो कहां लगी नाम बड़ाई। रामन सकरी नाम अवलंगे। नाम जागरुत रखेगा। मोह की घंगोर रात हमें सपनों में बरंत नहीं कर पाएगी जिन्होंने राम भजा। और कल्यूग में और कोई उपाई नहीं बाऊ सिधा साधा। क्या हम इतना बड़ा योग कर सकते हैं। जो करें वो परमवंद नहीं है। कराएं वो भी परमवंद नहीं है। लेकिन हम कर सकेंगे सब योग। योग। योग की जो शर्ते हैं वो तो पहले सोचो पतंजली से। बड़ा जटील कठीन मामला। इसलिए तुलसी बहुत प्राइग्दम व्यहवारू निर्णई देते हैं। यह कलीकालन साधन दूजा जोग जग जप तप वरत पूजा नगोग हो सकेगा। नः ठीक से जब कर पाएंगे नः बड़े बड़े वरत निभा पाएंगे। नः पूजापाथ इतना कर सकता। मेरी दुरश्टी में सब है। तो एक कलियूग में हम दिहातों में रहने वाले खेत में रहने वाले मुझदूई और कहां योग करेंगे करो तो बहुत अच्छी बात है लेकिन हरी नाम सपनों से मुक्त करेगा हरी भजन किसी भी रूप में तो सत हरी भैजन जगत सबस्पर ये रिशी मुनियों ने आदमी को हरी नाम में इतना व्यस्त कर दिया लोग बले आलोच ना करें कि रट लगा कर बैठ लेकिन ये व्यस्तता इतनी है कि और सोचने नहीं देते दिमाग किसी और ख्षित्र में जाता नहीं इतना स्वाभाविक रटन साधक के जीवन में हो जाता है खाली मन क्या नहीं करेगा तुरंत दूसरे के हाथ में चला जाएगा और तुरंत मोहरात्री के सपने दिखाने लगेगा इसी लिए सतहरी भजन जगत साथ और मेरी द्रश्टी में प्रमानिक्ता से व्यापार करना भी हरी भजन है इमानदारी से नौकरी करना हरी भजन है कोई भी ओफिसर लांच रिश्वत लिये बिना लोगों का काम करे वो भजन है हरी नाम ही है दवा की दुकान वाला इमानदारी से दवा बेचे भजन है मिलावट किये बिना आजमी को अन्न मिले भजन है कोई नो शेडो नो वाढ़िये इखेडूतनू भजन चै कोई ना फड़िया मा खोटा नेवा नो ना किये इखेडूतनू भजन चै भजन के अबल माला लेकर ही नहीं हूता जीवन के हर कदम कदम पर भजन तो सतघरी भजन जगते साथ सफ़र कोई ने खोटी सलाह नो आपोई भजन छे लिए हाँ सीदू सादू भजना रोकडू भजन रोकडू कोई ने खोटी सलाह ना कोई ने गुमराह न करवा कहीं लोग ऐसे होते हैं सलाह देते रहते माइकल एंजलो एक बहुत बड़ा शिल्प ही हुआ दुनिया का डेविड का फुरा शिल्प बना रहा था एक बड़े धनी आद्वी ने उसको इस शिल्प बनाने का अडर दिया अब बना रहा है अब इतना बड़ा शिल्प ही और जिसने ओडर दिया था वो तो देखने जाते हुए ना जो कोई ओडर दे तो तो बार-बार देखने जाएगा तो अपनी शांग से आए पाई का लेंजल रहा है कि आई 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 शिट जी आपका ओडर जो बनाना है बना रहा हुए देखा इजरा नाक बड़ा है अवे रूपिया शिवाए काहीं खबर पड़े ने लिके ना आदमी किसी से चित्र बनाएगा शिल्प बनाएगा कुछ भी बनाएगा तो अ नाक ठीक नहीं है बाद नाक ठीक कर दो बाद बन जाए अब इतना बड़ा शिल्प इगार उस ने सोचा कि अब इनको क्या काहूं और उसका है उससे मुझे पैसे लेने हैं हाँ शेट जी ठीक है मैं ठीक कर दो कि सीडी मुख रखी इतना बड़ा शिल्प था उपर चड़ा एक चीनी अथोड़ा ले गया और उसेट को पता न लगे ऐसे आरस पान आरस का थोड़ा चुरा भुका जो नीचे पड़ा था वह हाथ में ले उपर गया और वो तो खड़ा था उसको तो कोई शिल्प में ले आदेना ने केवल भूल निकाल थी तो वहाँ जाकर वो देखे ना ऐसे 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 कुछ किया पाँच मिनिट और जरावी नाक को टच नहीं किया और नीचे उतर कर वो अरस्पान का भुका था और देखिए शेट जी ठीक हो गया हवे बराबर तारू कपाल बराबर तारू क आपनी जरूर को लेकिन आदमी लेकिन आदमी के ऐसी बातों में फिर अपने मन को उझाता हैं अब लगती मोटा मोटा वरा होए ग्यामडा मा मुकमान्सो रसोई तयार थाए गए ने चाखवा माटे स्पेश्यालिष्ट। रस्व इचाखे नियम के का वे बराबर पचीजी पंगज पड़े पचास हजार मानस नो रसोडू साइब आन मोटा मोटा पांच पांच जना डब डबी शके एवा टूप मादाल थाई बद्धू तैयार थे एमा उइलाजे ब्यातन जना काम नो करता हरी भजे नहीं कि एन बुलाओ नहीं दाल चकाओ नहीं तरी वरो बगाड़ से बड़ी लाओ जो रसोड़ तैयार थेगी जा अमना पंगत करवानी से राक्तमे दाल चाखे लेओ एटले इस दाल चाखवामा ब ताहली पीग्यो वे जने चाखवूश्म क्यवाई और पीवू एनी अक्कल नथी एनी ओमोह रात री नू सक्नू कैम भांगो साय कैम भांगो से बेताली पीग्यों प्याने भूल नकादे तो तो ही थोड़ूक मीठू ओचू जे रसोया ए रण छोड़ रसोया मीठू जे रसोय के दाल माँ के तारा माँ तारा माँ वाद नाक ही शकाज पन तारा माँ तो होग एग लादादट नाक जै शुकाने खबर ना आ पड़ेम रसोय कर राई मिठूना के ने पन्च मीनित फजी परिपाश अलावी ताहली आप लिवाली एप है तो फजी पाशो पाशी त्र बाप कल्यूग में और हम क्या कर सकते हरी ना रामगी सुमी शुब का चिंतन ए राम नाम का सिमरन है गाई ये राम राम को गाओ शुब तत्लों को सरा हो उनका गायन करो और संतत सुनिये राम गून राम शुब को निरंतर सुनो हमारे यहां मंत्रों में आया है भद्रम करने भी शुनियाम देवा भद्रम सुनो शुब सुनो तो नाम की चर्चा जब कह रहा हूं तब कोई भी नाम की आपकी स्वतंत्रता है अल्ला कहो जो कहना हो को क्या फर्क पड़ता है तो कहो कहां लगी तो बात कुल मिलाकर तुलसी जी यदि सपनों से मुक्त होना है मुख रात्री में जागना है तो भज गोविंद अब गोविंद को भज प्रभू को समरे तो मानस का पूरा प्रक्रण नाम महिमा का है राम नाम गनेश ने लिया राम नाम लिक करके परिकम्मा की तो जगत में पर्थम पुझ्य हो गए गनेश जी को राम नाम से सिद्धी मिली इसलिए आज गनेश का नाम जो सुमिरत सिद्धी होई सिद्धी दाता बन गया वालमी के न उल्टा उल्टा नाम लिया राम के बदले मरा मरा बोले तो ब्रह्म के समान हो गए परवती ने सहस्र नाम का पाठ करते समय देर हो जाती थी शिव जी ने का एक बार हरी नाम ले लो राम नाम ले लो सहस्र नाम ततुल्यम राम नाम वरानने, ये वरानने, हरी नाम लो, सब बराबर, तो बाप, कली उग में नाम की बड़ी महिमा है, रूप हमने कहां देखा, नाम का प्रभाव विशेश रूप में कली में, तो कथा में ये प्रसंग नाम का आता है, तब में हर वक्त कहता हूँ, आपके मन में जो नाम में निश्ठा और रूची हो, उस नाम का सिमर, मंत्र जप में क्या है, कि विदी विदान बहुत होते हैं, उसमें ठीक से विदी न हो, और फिर शंका कुशंका होती है, इसलिए ना ऑल अनक आलस हो, नाम जपत मंकर दीसिदस, आनाम जपत मंकर दीसिदस, आनाम जपत भाव से खुबाव से आलस से कैसे भी हाँ जरूर महापुर्शों ने कहा कि वही प्रेम से लो तो अच्छी बात है लेकिन गुष्वामी जी छूट देते हैं कि कलियू गए यदि भाव से न लिया गया तो भी नाम की महुमा अजभूत है कैसे भी लोग नाम अपना काम करता है कई लोग कहते हैं कि माला हम जपे ना और माला हाथ में रखे बैरखा हाथ में रखे तो भी फाइदा होता ने कहता हूँ फाइदा होता कैसे आपकी जेब में पांच अजार रुपिय हो आप उसको गिनो ना पैसो की समुरुती भी न करो सिमरन न करो पांच अजार रुपिया पांच अजार रुपिया पांच अजार रुपिया और गिनो भी ना ये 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 न गिनो तो अभी पांच अजार रुपिया जेब में हो तो तसलिक इतनी रहती है साथ ट्रेन नहीं मिलेगी तो टेक्सी में चले जाएंगे पाँच जार पड़े हैं एक बल कितना मिलता है होसला एक पाँच जार रुपया जेब में हो तो इतना होसला बढ़ता है जिसके पास हरी नाम की माला हो उसका तो जनम जनम का होसला बढ़ जाता है वो भी परियापता है इसका मतलब मैं यह नहीं कहुंगा कि जो माला नहीं रखते वो निर्दन है इनकी अपनी अदा होती है मील कर कूल मिला कर कहना है नाम आदमी को जागरुत रखता है नाम आदमी को सावधान और तुलसी की पूरी साधना नाम आधारित और गंगा जल आधारित रही ऐसा दोहा वली में वो अपना एक वक्त तब्य देते हैं वो कहते हैं राम नाम सुरसरी सलील मेरे जीवन के दो ही आधार एक गंगा और दूसरा राम नाम वो स्वामी जी को किसी ने पूछा कि गंगा का मतलब किवल स्थुल रूप में बोले स्थुल रूप में भी गंगा मेरा जीवन है और सकल लोक जगपावनी गंगा ये राम कथा भी गंगा है ये भी मेरा जीवन है और राम भग्ति जह सुरसर इधारा मेरा भाव पक्ष वो भी मेरे लिए गंगा है गंगा ही मेरे जीवन का वो है अजकल गंगा बहुत परदुशीत होती जा रहे है हमारे कई संत लोग गंगा को ठीक करने के अभियान में जुड़े है मेरे से भी बात हो रही थी कुछ मात्मा लोग उपवास करने वाले थी तो मुझे भी कहा कि बापो आप उपवास करेंगे मैंने कहा मैं तो जा रहा हूं विदेश वहीं तो कानपुर नहीं आ पाऊंगा लेकिन गंगा की बात है एक भारती धरोहर की बात है की पवित्रता के लिए शुद्धि करन के लिए हम उसको शुद्ध करने में हम सब जिम्मिवार है गंगा जहां जहां से गुजरती है गुरुज़ जो राज्य से गंगा इन राज्य सरकारों का विदाईत वहें कि गंगा के लिए बहुत गंभीरता से सोचें और राष्ट्री धरोहर गंगा हो जाए तो फिर केंदर सरकारों का भी दाई तो हो जाता है क्योंकि ये ताज महल अथवा तो जो जो अजाईबिया है वो जब राश्ट्री समारक के रुप में आ जाती है तो पूरी देखबाल सरकार को उसका दाई तो गंगा के बारे में भी ये कि सब जिम्मवार लोगों को सोचना चाहिए बात आई तो मैं भी मेरी व्यास फीर से उसके लिए कहना दाऊए तीन बार अपने दो आथ उटा करके हर हर गंगे का नारा लगाए हर हर गंगे आरा हर गंगे आरा हर गंगे बोनिये गंगा मैया दीए मुझे खबर नहीं में तलगा जर्डा की कहता चार सो भी कथा तलगा जर्डा की जब कर कर दा मारे गुनमंत ने वो जो पुरुथविका गोला बनाया था है लास्ट कता जब यह यह जित थी तब तो गुनंद भै था वो व्यास पीट उसने बनाई थी तो उस समय मैंने कहा था कि मैंने तीन एक तो मैं जी रहा हूं मेरी मां के दूद के कारण कोई भी बच्चा अपने मां के दूद के कारण ही तुझे निग रहता है मेरी सावित्रिवा के दूद के दूसरा में गंगा जल पीता हूँ तो एक गंगा मां के कारण में जीवता हूँ और तीसरा मेरी रामाइन महिया जो मुझे अमृत पिला रही है में उसी के कारण में जी रहा हूँ एक दूद एक जल और अमरी यही मेरा पाम है मैं गाता रहता हूँ आप सुनते रहते हो आप सुनाओ तो मैं डाओ तो मैं सुनता रहता हूँ यही तो हमारा जीवन है तो श्री गंगा जी के बारे में हम कहीं भी हो जाएं लेकिन जिम्मेवार लोग जहां से गंगा बहती हैं, पश्चिम बंगाल तक, जिम्मेवार प्रांतों का दाइत वहें की गंगा की, और हम लोग भी उसमें कचरा न डाले, अप अभी तरह लोग कितना कितना हो, खेरे, लेकिन एक अभियान संत लोग चला रहें, तो मैं भी उ तरीक हुआ था, उपवास करके, और आज आपके सामने दो शब्द कहकर भी गंगा के बारे में हम गंभीर बने, गंगा हमारा परीचे है, तो राम नाम सुरसरी सलील, तुलसी कहते हैं, मेरे जीवन का अधार एक हरी नाम और गंगा जल, गंगा जल के तीन अर्थ, एक तो भाव पक्ष तुलसी कहा, दूसरा राम कथा गंगा, और तीसरा स्वेम द्वागीरति गंगा, तो हरी नाम बहुत बड़ा कल यूग में, खाली चारों यूग में देता है, लेकिन कल यूग में नाम का विशेश प्रवाम, नाम की महिमा बड़ी अनूट है, तो भाय कुभ नाम जपने से दसों दिशाओं में मंगल की सृष्टी होती है, कभी-कभी आदमी नाम जबता है, तो शायद खुद में थोड़ा परिवर्तन कम भी हो, लेकिन नाम उच्चारण से दिशाओं पवित्र होती है, यह अकाट्टिबस्तु है, नाम घोशा सार में विनोबाजी ने भी नाम महिमा पर अपना अनुभव प्रस्तुत किया है, कि आप हरी नाम लेते लेते जाओ, आप कहीं जाते हो, और कोई गाओं में वहाँ से कितना ही दूर गाओं हो, और वहाँ कोई हरी नाम संकीर्चन चलता हो, आप वहाँ न जाए, न सुने, न शरीको, लेकिन उस दिशा में आप मुह करके केवल उसको समरो, याद करो, नमन करो, तो भी आपका अंतहकर्ण पवित्र होने लगेगा, इतना बड़ा नाम का प्रभाव स्वयम विनोबाजी कुबूल करते हैं, बड़े बहुदिक महापुरूश है, ठे, यह वो कहते दे कि मैं पंडरपूर में जाता हूँ, विठोबा का दर्शन करता हूँ, तो विठोबा मेरे से बातचीत करते हो, ऐसा मैं महसूस करता हूँ, यह मेरा व्यक्तिकत अनुबव है, यह हार्दी का अनुबव है, ऐसा वो मानते थे, तो नाम की बड़ी महिमा गोस्वा में जिने गाई है राम नाम कली अभीमत दाता इतर लोकर नोकर पीतुमाता इतर तो राम नाम इस लोक में और परलोक में हमारा कल्यान करने वाला यानि हरी नाम और हमारा माता पिता है राम नाम तुल एक राम शब्द तुलसी का है मेरा माँ बाप है और समस्त लोक में ही माता पिता है कोई सोचे कि हम हिंदुस्तान में नहीं रहते हैं हम तो ब्रीटन में रहते हैं अंग्रेजी भाशा जानते हैं हमारा माबाप राम कैसे लोक पितु माता तुलसीदाज जी ने जो करम लिखा है पिता माता माता पिता वैसे तो माता पिता कहते हैं माता पिता लेकिन यह करम जरा बदला है पितु माता, पहले पिता, फिर माता तुलसिदाद जी का अर्थ में ये करता हूँ कि सबके ये पिता माता है राम नाम में फाधर का रह पहला है फाधर का रह, आखिर रह, वो पहला है फाधर इसलिए पितु, और मधर का मौ उसके बाद है इसलिए मातु र और मकार रकार और मकार वो विश्व के पिता माता है परमात्मा का नाम हमारा पालक है बस इसी अर्थ में और कुछ न कहकर मैं इतना कहकर आगे बढ़ो कि कलियुग में और कुछ न हो तो हरी नाम लेते रहना लोक तो कहते हैं कि मुख मेराम बगल में शूरी इसा कहते हैं लेकिन भले हो मुख मेराम नाम होगा तो राम नाम लेते लेते कभी हाथ हूँछा नीचा हो जाएगे न शूरी गिर जाएगे शास्त्र गिराने का उपाई कभी न कभी शास्त्र बनेगा चूरी गिर जाएगे अच्छी नहीं चूरी बगल में लेकिन यदी है तो हरी नाम लेते-लेते हिंसक्ता मिट जाएगा हिंसक्ता आएगा गांधी बापु का पुरा जीवन में राम नाम का कितना बड़ा योग है जिस महापुर्शी की कल जनम जहिनती पुरा विश्व मनाएगा दो अक्तुबर कितना बड़ा राम नाम पर उसका परोसा अदबू तो बाप हरी नाम आप उसको दुरगा को जो कहना हो कहो तो नाम की महिमा का द्यान एक दो मिनिट के लिए सब नाम हम उच्चारण करे मेरी व्यास पीट से हरी वोल हरी वोल हरी वोल यारे मुकूंद माध्ळ गो बिंदबो क्यारे मुकुंध माध्व गोविना भोर क्यारे मुकुंध माध्व गोविना भोर हारी भो量 लड़िसान भीज़ दरी मोविना हरी बोल, हरी बोल, हरी बॉल, राधे बोल कि राधेवो, हरीबो, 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 कोई भी नाम लो मेरी व्यास्पित ने कई बारे प्रयोग और दिल से मेरा प्रयोग है स्राइब करना हो तो यह दिल से करना हो अलि मुला लि मुला लिम्हाला लिम्हाला लिमोला बंग नोग मुझे कहते हैं कि भापू यह आप ऐसे दिल कहते हैं लेकिन ने कुछ लोग तो ऐसा वो करने का रहा कुछ लोग करें न करें क्या हम अपने प्रेत्न छोड़ दे यार जिगर मुझादाबादी का शेर फिर में एक बार कहूं उनका फर्ज क्या है वो एहले सियासत जाने और दुनिया चाने हां मेरा पैगाम महबत है जहां तक पहुंचे रमेश पारिक का शेर कौट कर रहे थे ने कि प्रेम जैसा कोई तिर्थ नहीं है वह से बड़ा तिर्थ प्रेम महबत है कल मौलाना भी ठीक कह रहे दे कि मजभब का अर्थ महबत अच्छा लगा मुझे मजभ यानि मौबत यदि यही अर्थ दिल दिल में प्रमानिकता से स्थापित हो जाए तो दुनिया की हिंसा कहीं हमारी कटड़ता हमको इंसक बना देती है और कहीं हमारी ज्यादा बिना सोचे की अंधश्रद्धा जोदपूर में देखो न कल का जो दुरगा मा के दर्शन के लिए अब अब थोड़ी विवस्ता करके कैसे भी जाना चाहिए लेकिन कितने लोग बीड़ बार में हैं कभी साल में एक दो बार ऐसे बन जाते हैं इतने लोग मर गए सब के लिए मैं मेरी श्रद्धान जली समर्पीत करता हूँ लेकिन मैं तो यहां वो कल का नविदन मुझे अच्छा लगा कि मजभ का अर्थ है महबत यह अच्छी बात यह समझ ली जाए तो प्रेम धर्म इसलिए मेरी व्यासपीर तो दिल से ही प्रयोग करती हैं भाव से कि सब नाम सब में उसी का नूर समाया कौन है अतना कौन पर अल्ए मोला अली मोला मोली मोला मोला वाए गूर आए गूर is गुरू नानक देव को याद करे वाय गूरू आपको अनुकुल पढ़े तो कोई जबरदस्ती नहीं है और व्यवस्ता हो तो अपना सीर जरा कवर कर लिया जाए एक एक पावन परंपरासी है ये इसलिए वाय गुरु आय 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 गुरु आ परमात्मा का कोई रूप कोई भी नाम ये सब माला के मन के हैं लेकिन मन के बिखर जाते हैं इधर उधर हो जाते हैं यदि उनमें प्रेम का सुत्र अकबंध न हो माला के हर मोती हर मन के गिर जाएंगे बहद खो जाएंगे लेकिन प्रेम का सुत्रंद है तो ये प्रेम की माला हमारे राष्ट्र की विश्व की अखंड बनी रहेगे इसलिए प्यार से सब मनके को जपो गुद्धं शर्णं गठ्चामी गुद्धं शर्णं गठ्चामी संगं शर्णं गठ्चामी तंवं शर्णं गठ्चामी महविरस्वामी अंतरियामी महविरस्वामी अंतरियामी महविरस्वामी अंतरियामी वाई गुरु वाई गुरु वाई मानी पत्मे हुम, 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 मानी पत्मे हु मुला लिमुला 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 ल महा विर्स्वामी आंतर्यामी वामिर स्वामी यंदर यामी श्री रम जे रम जे रम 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 श्री रम जे रम वाई गुरु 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 जी खालसा गुरु जी का खालसा हुआ है गुरुजी का खाल सा बोले सो निहाल बोले सो निहाल बोले सो निहाल निताई गवर सब में उसी का नूर समाया कौन है अपना सब को कर परना मैं एक देश की आत्रा से लौट रहा था ताजे तर में तो प्लेन में एक धर्म के महापुरूश बंदगी कर रहे हैं मैं बहुत खुश हुआ फिर मुझे लगा कि मैं उसको प्रणाम कर जाओं अपनी सीट से उठों और उसको मिलों में गया प्रणाम किया सलाम किया तो जरा पहचान नहीं पाए तो बिचारे जरा हक्के वक्के जरा हो रहे गए लेकिन मैंने कहा कि मैंने आपको बंदगी करते देखा तो मैंने सोचा कि मैं आपको सलाम करो यहां से निकला हूँ तो एक और सलाम पेश करो फिर तो वह बहुत खुश हो यह मुझे यह कहना है आपको कि महबत सही सेतू बनेगा हम क्यों उसको बलाएं क्यों उसके पास जाएं इस नफरतों से कुछ काम नहीं होगा जितनी मात्रा में हो अपनी जगह से शुरू किया जाए और हम कैलास गुरुकुल में साथ जनवरी से पंद्रह जनवरी तक विश्व के सभी धर्मों के महापुरुष को निमंतरीत करके एक समवाद बनाने की कोशिश कर रहे हैं हर जगह साथ होता है होता रहता है लेकिन हमारा एक अपना प्रयोग है कड़ा परिश्रम लेकर हमारे अधर नहीं बापा नगिन बापा उसमें लगे हैं सब लगे कि हर धर्म के वरिष्ट महापुरुष यहां आए और एक धर्म समवाद पैदा हो यह लोग मुझे पूनते हैं इस से क्या होगा मैंने गाई यह से नेगेटिव क्यों सोच्ते हो तारा कोई दी लगन्नो था यह थाई गया कि अ अमारो तो किटलो स्टूत्य प्रयास यह नहीं तो कल होगा तरने कोई दीकरिया पे नितोही तारो मेल खाई गयों तू प्रशने ऐसा कर नेगेटिव क्यों सोचते हो साथ अपनी और से प्रयास किया जाए इसलिए हम यह एक एक स्वान तो सुखाई करने जा रहे हैं आप सब निमंत्रीत है लेके ना नरसे मेतान आख्खान मायम लखे उचे जाए केवल भोजन यानि खुराक अन्नुनाई मन का भोजन अन्नम ब्रह्मेति भ्यजानाथ हमारे यहां उपनिशत का जो दर्शन वहां अन्न को भी अम ब्रह्म समझते हैं साथ दर्शन तो देखो हमारे देश की मनिश्याओं को जे आवसेते तो जामशे अमने प्राण फिवधारे गमशे पाकिस्तान के शायर जो अभी अभी न रहे चले गए बड़े अमध फराण साहब जो चले गए उसने कहा है कि फिर मुझे छोड़ के जाने के लिए आ रंजिश ही सही दिल को दुखाने के लिए आ एक बार आकर फिर मुझे छोड़ने के लिए भी तुआ इसलिए मैं निमंत्रित करता हूं टिका करवापन आओ आइए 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 अनोचना करने के लिए भी आओ दूस निकालने के लिए भी आओ क्योंकि इसी से फिर हम ज़दा ज़दा पकते जाएंगे ज़दा ज़दा हो करेंगे तो जे आब शे ते तो जम शे जे आब शे ते तो जम शे आमने प्रानती वधाने इगम शे आमने प्रानती वधाने इगम शे कि अजये आए बदा बहुत लोकों ने मांग से तो आम थोड़ा समय में कई दो नरसी मेता न बापन उष्राद मांखी दो हां तयार सावधान बरबर पाकू चक्कस शोर तो पछी बाद मारकश्वाद मैं नलिया था तब भी लोग मांग कर रहे थे श्राद्ध बक्ष था यहां में कंपाला में था लेकिन बार काई जैन थोड़ा श्राद्ध नकाई गरे नकाई मैंने कई बार ये बात कई फिर भी लोग इसको एंजोई करते हैं यह रस का विशय है उसको चमतकारी बातों में मत जाना रस में सबका स्विकार होगा के बुद्धी से इसको सोचोगे तो एंजोई नहीं कर पाऊगे अधर नर्सी मेता के बाप के शराद्ध की यह पंक्ति है व्याक्यान की बढसी मेता को जब किसी ने का नहीं कि वह आपके गर कौन भोजन करने आएगा आपने कभी किसी को पांच अंगुली जोठी करवाई है कौन आएगा आपके बड़े भायके गर हम जाएंगे तब नर्सी में ताने कहा था ही पंगती या क्या नहीं जे आवज पेखो जानशे अमने प्राण थकी ये नर्सी में तो या क्यान की शुरुआतो रही है आपना मान भट्टो प्रेमानंद परंपरा ये अपना शिवामनी कैसा बजाता था साथ है अम अम प्लैन में बैटे प्लैन मा शरू किरें इंटरनेशनल फ्लाइट में हम बैटें तो उसने अपनी सीट पर से वहां बजाना शुरू किरें तो रह नहीं सकता साथ है अने जहने कलानों का ख़बर नतीनी खोटा गाँ गिंग गाँ गाँ गिंग गाँ गाँ गिंग गाँ गाँ ख़बर न बजाए एक आदमी एक चित्रकार के पास गया और चित्रकार में पूरा नकशीक चित्र बना ले वो चर्मकार था बूट चपल सीने का दंदा करता था यह अपना जो काम था वो तो वो गया उसने कहा कि यह चित्र में जो बूट आपने चित्रित के हैं वो ठीक नहीं है भूल निकाँ यह जो बूट है ना वो ठीक नहीं और चित्रकार ने कबूल किया और तुरंत उसने पीछी लगा करके भूट अब कभूल किया उसको एंकार रहे है उसने कहा कि उसमें पैर भी ठीक नहीं उसने कहा बूट तक बात कर पैर की छोट पैर तेरा विशय नहीं है बूट तेरा आदमी को अपना विशय हो उसमें ही चंचुपात करना चाहिए हर चीज में अपना चंचुबात नहीं करना चीज, कुछ लोग हैं, विशही नहीं तो भी चंचुबात करते हैं, अपना विशही नहीं तो भी चंचुबात करते हैं, नर सिमेता कि भाव को बिना जाने कई लोग उसकी बातों में चंचुबात कर देते हैं, कुछ बात तो रसकी होती है साब और रसके रूप में उसको न देखो तो आपका भी एंजोई नहीं कर पाऊंगे मानस क्या है वरणा नाम अर्थ संगा नाम रसा नाम चंद साम अपी मंगला नांच करता रहो वंदेवानी विनाया तो यह आदमी प्लेन में बजाने लगा प्लेन से हम नेरो भी ऊतर हैं हमको तीन गंटे बैठना था अमने कहा कि साथ चलिया हम भी मर साथ कि चाई पानी पी नास्ता करें अभी तुम बात ही करें तो फिर उसने वज्ज निकला वहां लॉंच में बैठकर उसने कितना बजाया सा अपड़ जोई न गामडामा के सिमें कॉंक्रेट नो प्लास्टर रही नेमा जराक तीराड रही जाए ने चौमासा नू पानी पड़े तो यहां पीपला हुगे जैने उग वहां ने कोई अटकावी नो रोड नी अंदर तीराड जर्मनी ना रोड बवखना यहां तीराड वहां तो त्याए गास उगे उगाव जैने खपतो है जैने प्रगट्वूं से जैने शुब प्राप्त कर्वूं यह तो गमेचा दर्वाजा खोना है बाकी जैने बंधियार जीवन जीववा हो यह न तो पसे तो यह पैमानूंदी परिंपरा साथ यह ज्यान की जो शाही लीता हुग मने जान जा पो मने जान जापो खेल ना कोज़े तो पूरो ना के दो हो जाए इना आखा जान श्राद्र करीना को आगे ने आदर आए कोई चांथि देवाई वो इतले मेन वाद ते गाज ते मुख लिए एन खबर यह नो तीशा नागर नरसी मेतो नागर नरसी मेतो जूना गडमा भुधर नो बच्ता कथा कहूं हूं ते मेरी कथा कहूं हूं ते तमें जांबर जों चित लोग आप सो जानते हैं फिर भी मां गए तो जरा मेरी वानी पवित्र और रस ले नाजा उसकी घटनाओं पर मत जाना रस ले रस चुक जाओगे तो जुना गडमे नर्सी मेता प्रती वर्ष उनके पिता का श्राज उनका बड़ा भईया वनशी धर मेता करते थे नर्सी मेता तो अकिंचन महापुरुष हरी भजन के सिवा जिसका भोजन हरी जिसका व्यसन हरी जिसका आवरण हरी सब कुछ हरी था और प्रती वर्ष जब श्राज्धि की बात आएं ता वनशी धर बड़ा भई अभीमान से निमंत्रन देने आता है अब नर्सी मेता अपनी एक छोटी सी गारूस में एक छोटा सा कमरा कोटड़ी उसमें ठाकोर जी को विराजित करके अस उसमें डुबा है नर्सी मेता की धरम पत्नी गर में है और वनशी धर जी आते हैं नर्सी अब वो तो किर्टन में डुबा है मन भगन भयो अब क्या बोले दो तिन बार आवाद दी कल पिता का शरद है इतनी साल हो गई तुने तो कभी शरद किया नहीं मैं बढ़ा हूँ मुझे तो सब रखना पड़ता है ठैर पती पत्नी दोनों जल्दी आ जाना इतनी चुल बना लेना सुलो खोद जो इतना अनाज साथ करना इतनी सबजी ये करना ये करना अपमान जनक शब्दों में निमंत्रन दिया ये कोई निमंत्रन है साथ गुजराती दोहे में लिखा है सुर्सुचर आदर करे अपार तो भोजनमा भाजी भली पन आने मन अहंकार एना कड़वा गेबर किशनिया आवत ही हरुष नहीं नैनमे नहीं सनें तो तुलसी तहान जाईए कंचन भरसे में अब नर्जी मेदा को तो पता नहीं कि बड़े भाय आये हैं वो तो किर्टन में था तुलसी नैंनी डिवानोः कि डिन करती बोलो तो में बंगला बोलो राधा, राधा, राधा प्रिष्ण, राधा, राधा प्रिष्ण, राधा, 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 राधा किर्टनमा डूबे हैं क्या पता कौन आया लेकिन दो चार बार भक्त राज की अपमानीत बोली में अवग्या की वनशिधर महता है अरियन आरी नर्से के धर्मपत्मे सोचा कि हरी भजन को अपराध है कि हमारी गरीवी हमारी अकींचनता हमारे प्रारब्ध का खेल होगी इसका मतलब यह बड़ा भाई बाप की तर्ख होता है लेकिन इसका मतलब यह तो नहीं कि मेरे पती के भजन की आलोचना करें थोड़ा दरवाजा खोल करके, मुख पर गुंगट रख करके, भारते ही शालिनता का निर्वाह करते हुई नर्सी की दर्मपत्नी ने, बड़े भाई को कहा कि बड़े भाईया, आप हमारे बाप हों, लेकिन इतना अपमान करके, आप यदि हमें निमंत्रित करना चाहते हैं, तो बहतर है कि हम ना आएं, और इससे भी ज़्यादा मेरे पती का और मेरा अपमान करें, तो आप दो शब्द बूलने लाइक हैं, हम सुनने लाइक, लेकिन हरी भजन का अपमान मत करो, और ध्यान देना कोई भी भजन करता हो ना, उसके हरी भजन का अपमान मत करो, रामाइन के वक्ता की निंदा करने के लिए आप स्वतन्त रहे, लेकिन रामाइन की निंदा मत करना है, मौरारी बापु के लिए आप कुछ भी कह सकते हैं, रामचरित मानस के लिए करिपिया, फिर ये अपराध खान दान को परिशान करने आए, जो अपराध भगत कर करें, तो राम रोश भावक सुझाए, शास्त्रा प्राध, व्यक्ति के साथ हमको तकलिप हो सकती हैं, विचारों को तु समझो, कहलाते हो बुद्धिमान, हमारा अपमान आप करो बड़े भाई ठीक है, लेकिन वो हरी नाम लेता है, वो तो कोई गुना तो नहीं है, प्रभू का नाम ये कोई अपराध तो नहीं है, मैं कथाओ मैं कहता हूँ, प्रभू का नाम अउशदी है, प्रभू का नाम अन्न है, प्रभू का नाम स्वाद है, प्रभू का नाम संतुष्टी है, प्रभु का नाम वईद है और प्रभु का नाम हवाफेर है हर एक हरी का नाम सब कुछ जास नाम भव बेशत अवशधी अन्नाम ब्रमेति व्यजाना सुख का मंदिर हमारा ठिकाना हमारा रहने का सुख दाम राम हमारा एड्रेस हरी नाम सद्गुरु है हरी नाम, प्रभु का नाम गुरु स्वाद तोश सम सुगति सुधा के तुलसी कहे, प्रभु का नाम स्वाद है, नाम नाम पर नया नया स्वाद स्वादू स्वादू पदे-पदे दिने दिने नवम नवम नमामिनंद संभवं प्रतिक्षण वर्धमानम और संतुष्टी है तुलसी के राम नाम क्या है स्वाद तोश-तम-कतिसु धाके अनकमट सईशदम-धर्व-सु धाके नरशी मेता ने तो उस समय उनुभव किया आप मेरे हैं मैं आपका हूँ गलत अर्थ करो तो आपको मेरी भी कई हुंडिया उन्होंने कुबल दखती है मैं इस भरो से पर गुल दो तुम कोई भी अर्थ करो तुम जानो जियाव से ही जम से मने प्रान धकी जम से निंदा करने के लिए भी हा फिर हमें छोड़ के जाने के लिए हरी का नाम क्या नहीं है कि एक जार आठ राम परान साइब सांसुधी रसोड़ानू ठेकानू नहीं विरपूर परिवार तनतोड मेहनत्मा डुव्या था हाने बिजे दिवस्ती बदू सूचारू चालतू हतू मानसो यह काम के लिए बदा लागी गया पड़ी मानसों नहीं शक्ति आवी क्यां थी कोई गैब माथी शक्ति आवी मुझे लगता है परमात्मा यदि मानव बन सकता है तो मानव परमात्मा बन सकता है पक्षी अंडा दे सकता है तो अंडा भी पक्षी दे सकता है पक्षी से अंडा निकलता है अंडे से पक्षी निकलता है भगवान मानव होता है तो यह मानव भगवान नहीं तो क्या है सब लोगों ने राद पर मैनत की होगी और सुबह में सब सो चार रूप से रसोड़ा शुरू हो गया था अकर तो मानवी के थ्रुही सब होता है लेकिन ये प्रेरणा ये शक्ती ये सोच जहां से आती है वो कोई रहस्य है जो हमारी गुद्धी से बाहर का तत्व माना है स्विकारे छे क्या भवनी हूंदी अत्रश्य रहिने कौन बधा खाली छे कोठारो छता खेरात जा लेजे शोविद्ध साहिं कैक्छे साहब जब उद्धी पर, मन पर, चित पर, अहंकार से तो कोशो पर हरी ना मेरे पती का अपमान आप करो ठीक है लेकिन वो भजन करते हैं, क्या अपराद है अन्हें कोई न खोट्यू कंठी न थी बांदी कोई न आरसू न थी बनाया, कोई न प्रमादी न थी बढ़ाया, कोई न चेत्रा उपर प्रहारों न थी करया नरसी मेता ने कोई ग्रूप पैदा नहीं किया, वो अपनी कोटड़ी में हरी भजन करता है किसी का धर्मांतर न नहीं किया, किसी को यह नहीं किया, कि तुम यह नाम लो, वो अपनी मौज में है क्यों उसको आप वो करते हों नरसी मेता की धर्मपत्नी ने जवाब दिया अपने जेश्ट को कि बड़े भईया, यदि इतना अपमान करके ही आप हमको निमंतरित करना चाहते हैं तो बहतर है, कल पिता का श्राद देने, इस बार हम, हमारी आउकात के अनुकुल कर लेगे दो तीन व्यक्ति का भोजन करके हम भी कर लेगे, लेकिन हम और फिर व्याख्यानकार बिलग बिलग रस की सुरुष्टी करने के लिए माने के मेती के मुक्स बुलवाते हैं निर्मल मननी आनवतम नारी, एक भक्ततनी भक्तानी क्या कहा उसने व्याख्यान का राग एक खत्री कलंग भवाई में और व्याख्यान में हमारी प्राचीन जो पध्धतियां हैं उनका ये राग चंद का नाम खत्री कलंग माने क मेती के मुक्स से व्याख्यान कार बुलवाते हैं भाले ग्रु घस्ताई तमो ने गनताई मोटानु मान नहीं रहे रे इसमें आपकी मोटाई नहीं हैं बड़े भया हम छोटे ऐसे शब्द बोल जाए तो ठी आप हमारे बड़ी है आप हमारा बाप हो इसमें अपनी बड़पन का माप निकल रहा है कोई कुछ उग्रता से भोलने तो उनका मत देखना एसा सोचना वो अपने खांदान का परीचाई दे रहा है और क्या सोचना उसके बादे पिंड मुकावी शुपती के रे आथ मोटा नूमा पिंड हे रे बले श्राद दाड़ा चाला जाए मोटा नूमा पिंड हे बले श्राद बड़े बया हम अपनी ख्षमता के अनुसार कर लेंगे आपको हमारा प्रडाम और अहनकारी को ऐसी प्रकृति वाले लोगों को चोट बहुत लगती है वो दूसरों को चोट पहुंचाए वो तो मानो फूल का गाव है लेकिन दूसरों की चोट बहुत लगता दूआ करो मुझे याद आता है शमीम लेकिन रसी काई हैसा है कि तमाम उम्र तो हम काटों में जिये हैं यारों तमाम जिन उम्र पूरी जिन्दिए हमने काटों में निकाली तमाम उम्र हम तो काटों में जिये हैं यारों खुदा करे तेरा दामन गुलों से भर जाए परवात्मा करें हमें काटों देने वालों के दामन भी खुदा फुलों से भर दे इलाही काश गमे इश्क काम कर जाए इलाही काश गमे इश्क काम कर जाए और जो कल गुजरनी है हम पर खुदा करें अभी गुजर जाए जो कल गुजरनी है हम पर वो अभी गुजर जाए इलाही काश गमे इश्क काम कर जाए मुटावाई कल शराद हम करेंगे ओ देखता हूं तुमारे घर कौन भोजन करने आता है और ध्यान देना जिसके घर कोई नहीं आता न न प्रतिष्ठा आती न पैसा आता न दंभा आता न पाखंड आता उनके घर हरी भोजन करने आता निकल गया अपने पैर पचानते हुए इफना जाना पत्नी के अंतीम शब्द और बड़े भाय के शब्द इन बीच Ju NRC मेहता की किर्टन समाधी चुटी क्याराध कराध क्रिश्द्यूरा ना राधा कि क्रिश्द्य। दरवा यगों एकΦम पचार के हुए बड़े भाई निकल गये सभान हुए नर सिमेता रेक दम अंदर गए मैती हाँ भगवन बड़े भाई आया थे हाँ तो आप उससे बात कर रही थी जरा उग्रस्वर में रोप मुझे माप करा अविवेक थोड़ा हुआ लेकिन सेन करने की जीव की कुछ सीमा हुआ करते हैं आपका अपमान मेरा अपमान वो तो हमारा बाप है कुछ भी का है लेकिन हरी का आपमान हरी नाम का अपमान मेरे से नहीं सहा गया कल पिता का श्राद है बड़े भईया प्रतिवर्ष कहने आते हैं लेकिन इसी रूप में आते हैं इतना बड़ा आप मानिये करना जैसे हम मजदूर हो मजदूर ही सही लेकिन कोई ऐसे तो नहीं कहते है तो फिर आपने क्या कहा मैंने कहा कि कल पिता का श्राद हम अपने ढंग से अरे अपने गर में क्या है तीन दिन से तू जानती है हम भी भूखे है हमारा ठाकुर जी भी भूखा है नब भूग लगा पाए प्रभूतारी कसोटी नी प्रथा सारी नथी होती अने अहियां जे सारा होई छे यहनी दशा सारी नथी होती प्रभूतारी कसोटी नी प्रथा सारी नथी होती अने जे सारा होई छे यहनी दशा सारी नथी होती अने डुबूँ होई छे त्यारे किनारे पर लेई आवे छे अने तर्वू होई जे जरे कोई नवका नती होती यू कहिंचे उलटी रीत है हरी ने अती विचिंत्र भगवंत गती हरी नादान नारी ये तो हमारा बाप है दो शब्द बोले हम सुन ले उसके मुख कहां लगी तू और तुने कह दिया का श्राद्ध हम करेंगे अपने घर में क्या है भूले मेरी लज्जा रखी हो एक सौने की बाली मैंने छिपा कर रखी है वो बेचो और इन में से मैं आप एक श्राद्ध कराने वाला पुरोहीद और एक दिक्षित जी और एक पांच वा कोई हती थी पांच लोगों के लिए बोजन की विवस्ता कर लो और मेरी लाज रहे जाए मैं आज बोले वाली सोना की सोने की गर में और मैता के चेहरे परती जाए वे अख्यानकार अपनी कविता में डालते है इस बात क्या थे वाली कामीनी अनलावो मारे हाँ क्या थे वाली कामीनी अनलावो मारे हाँ कारण के भीड पड़े ज्यारे भक्तने क्यारे मारो लाजे लक्ष्मीना लाओ लाओ वाली लेकर बेचने गया नरसी महता जुनागट की बाजार में इस बाली का इतना दाम हुआ कि आटा खांड सबजी आदी पांच लोगों का भोजन हो इतना लेकिन घी नहीं प्राप्त कर पाया दाम इतना हुआ कि घी रह गया आया लोग घी उलेवाली के दाम में तो घी तो नहीं आया ब्यक्ष्यान संक्षेप में मैं आपको कह देता हूं कहा कि कल सुबह तो शिरात्य गी नहीं है नर्शी मेतान का आपड़ू तो गी नाराहिन छे नामड़ाम आज पन गी नाराहिन रूप संगे गी अटले नाराहिन रूप रात्त्री भर मैती सो न पाई मैता सो गया जैने बरोसों हो यह ने शूसा है और सामान्य रूप में भी आदमी सोता है बरोसे पर कि मेरी सांस चलती रहेगी इसी बरोसे पर तो सोता है बंध हो जाई तो आस्टी बश्मा इती तम्हें सूरत उपलो अवे तो हुवा नी बशावी ने केम हुता है मारो हरी जाने सुर्ण भ्या है आपड़ एकमगत बसमा बया बया हुज यह इद्यान राग्यो गना वकतना हेवा चुती आज से टीज पासु याध राक्व वस्मा बया है ज़िए ज्यां कृपा स्टेंड बया तो है कृुपा स्टेंड़ कि आथ हुं न करन बढ़ बस भी रे जान्द मरभे बैस उस्कर रिक या बढ़े बैस तर न जा जा जिया काई मिऴों तो कि आम मेल तो हरी भजन नो मेल चोने टले आधो आज जो ने तरी क्या मुझा नौता वारा बाप मारी हामें तो जुओ और हमाय मानस ने क्या नों क्या पोचाड़ी दें मारी सामें जोई ने तो कोकना उपर भरोसो करो क्या नहीं जाई से मने भोजो बगत याद आवे बाप बोजल के भरोसो तरिकम जीता अश्यत गुरू रे गोविंद ने भावड़ी चाड़े बेबे जना अपना हाथ पकड़ता होए पसी भरोसो नो रखी एक हाथ गोविंद पकड़े न बिजो हाथ गुरू पकड़े सुक्रुवालता शिखी जब है संसार के कैसी भी गहन रास्ता वो काट सकता है राकती हो तो राक जे विमारी पीठ पर त्याना प्राण काचबो काचभी भोजा भगत्नों शुव अध्यात्मीक रूप का पैसे साहिए मारा नाथ नी निंदा नहीं करती काचबो काचभी इन कैज़ रात भर तुलसिदास जी जब विंदावन गए और नाभाजी का आश्रम ब्रिंदावन में तुलसी के जीवन में गटी गटना नाभाजी आश्रम में नहीं थे उनका एक शुष्य था वो तुलसिदास जी को पहचानते नहीं थे तो कोई महत्मा आये हैं बहरागी सादु सोच करके आसन दिया तो तुलसी ने कहा कि बाबा कब आएंगे बुले वो तो वार गए कुछ पताने अब बैठे ना वो नहीं बैठे बुले विश्राम करना तो विश्राम करे जल्पान करिये बाबा जाएंगे मिलवा जूंगा बोले नहीं तो खाना तो नहीं लेकिन आराम करना है तो करिये तो पूछा कि नाभाजी कहां बैठते हैं बोले यह आसन उनका है वहां बैठकर सब को मुलाकात देते हैं ठीक है तो वह वहां बैठते हैं तब कहां से आते हैं बोले यह सीड़ी है ने दो दो पगत यह उस प तेर रखकर बैठते थे उस सीड़ी का सिरहाना करके वशी कुकरिंट सुई गया संत चरन रजवा सुई अब निंडा आ गई उसी समय नावाजी आ गए बनी घटना ब्रिंदावन की और तुलसी को देखते ही नावाजी ने तो तुलसी को अपनी भक्तमाल नामक गरंद का मेर बनाया 108 भक्तों की चरित्र लिखे और मेरू के रूप में तुलसी उसमें रख दिया और ये तो मेरे भक्तमाल का मेरू है तुलसी सिश्च को बुलाए तुझे पैचा मिलो मैंने बाबा नहीं पैचा और बेलकुल सोये अब नावाजी उसको जगाते है जागो तुलसी जा जागते ही पद बोल देते हैं कि जोगी लोग जागे भोगी लोग जागे तुलसी क्यों जागे जो भरो से राम के मैं तो राम के बरो से परसोया हूं मैं क्यों जागू और लोग जागे मुझे क्या चिंता जब कृष्णा ने कह दिया सर्व धर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम दरजा एहम्त्रा सरव बापे व्यूंगों मुख्ष इस्यावे के माल सुचा सुबह हुई मेता जी को कहा की आप दिक्षिद जी कोने मंतन दिया अब मेता जी जाते हैं दिक्षिद कोने मंतल दिया और दिक्षिद जी ने सूना कि महता जी स्वेम आज पिता का श्राद अपने घर में कर रहे हैं तो महत दिक्षिद जीने मजाक करते हुए का रहे महता जी आपके घर आज श्राद का निमंतर दे रहे हैं बस ऐसे ऐसे करते करते वो जुनागर का ये प्रसिद्ध चौरा नर्सी महता का चौरा जो आग बोल नाजर लोग रहे हैं साब बांके टेटी पागडियों से कसो वाड़ा अंगर खां पहरा से सुष्टू सुष्टू बोले से दिक्षिद जी नर्सी मेता को ले आए और सब ने का कि मेता जी जैरादा वल्लग जैरादा वल्लग क्या बात है जीक्षिद जी ने का सुनो नागर गरस्तो जुनागर के सब नागर सुनो क्या है वोने आज नर्सी मेता के गर पिता का श्राद्वो स्वयम कर रहे है प्रतिवर्ष वनशिधर जी के घर का निमंत्रन होता है हम सब परिवार जाते हैं साथ सो नागर का गार लेकिन नर्सी मेता के गर जो प्रसाद का निमंत्रन हो तो तुल्सी के पत्ते पर जितना प्रसाद रहे इतना मिले तौपाई हम धन्य हो जाएंगे हम सब सबदossen सब कर भीषा मिधा के यह अ dealt जाए यदी नर्सी मेता कहे तो और नर्सी मेता ने कह दिया कि तो 700 घर हागम टे हरी हर्णु नौतरू ले आले पांच जणा मां घीत उटे गनत्रियू काम नो करें बरोसा काम करें के भी गनत्रियों खोटी पड़ती वह जापने साङञें एक पत्नियंदा पत्टेन किदू कि आपना लगन जरह नोता घर त्या सुद्धी तूम्या कहता ठा के तू तो अमारी दुनिया अर्शूमा. उला है कि तूम्रा जो हुआ नहीं चारे भूग ओल निखे नहीं अबुगुल निकबर मने लगन थे पचिपड़ी लगन थाए ने त्यास नो पीरियद चालतो है और लगन थेगा पचिए इतियास नो पीरियद से लिए जिए गनतरी यो खोटी पड़ी करें नो मिल्खाई साथ सो गरे सागम्तु नोत रुआए प्यूबने नागरो तो मजा करेंगे वगत राज है उसको तो जैसे फूलाओ भूलता है फूगे में जितनी हवाज यादा करो इतना फूगा फूलता है अभी बातु करेंगे मेता जी हम तुम आपके घर आए जैसे मेता जी आगे चले और अंदर-अंदर बात करने रहे खाक उनके घर क्या होता है तो ठीक है तो हमारी पर परती वर्ष बड़े भाई के घर जाते हम तो वहीं जाए मेता जी आये हैं सुबह के नव बजने की तयारी है और मेती ने कहा कि दिक्षित जी को क्या अरे दिक्षित जी को क्या साथ सो परिवार नागरों का सब परिवार भोजन का निमंतरन दे कर आए आपको पाँच के भोजन में गी नहीं है बाली बेचने के बाद और आप साथ सो परिवार को आप आप जरा सोचो तो लेकिन मारेक मेती ने सोचा कि मेरे पती बक्त राजे उसकी बोली पर लोग मजाक करते होंगे कौन सही मानेंगे छोड़ो छोड़ो आपकी तो यह इसी आदत है लो यह तपेली और गी ले आओ मैता जी जुनागटनी बजारबाग घी लेवाने के एक बक्त की देशा देखो एक आथमा तपेली एक आथमा अपनी प्रसिद्ध करताल और मैता जी घी लेने के लिए जाते हैं और हमारा किर्तनकार व्याख्यानकार उसको गेई पद्धती से पेश करते हैं करताला करताल दि अग बदू मारी पहराग जो मारे जे लेवू ही लोग जारे लोग ही साइब आम तो हम तमारी साथे ही मुँ रास लई शकूं केला में गर्भी यो लगाई छे लेदी छे चारे क्यारे काम इच्छा आता है अन्न नेवा सामा तो हमें बदाए इस केटला साहितिकारो बदाए गर्भी यो लेदी पड़ावे यी बदू आ दो ती लूंगी पेरी वाई नेमा बदू आमा क्या गो थोखाई जाए तो यास तो मारी व्यास पिठो पर जवही हो साहितिकारो अंत, dell रूंगी ये को कर लाई उन द पेली है तो नवेशान नवी येशान वापरेली नथी नथी नंथी न कोई एठावडवर। उगी नथी साहितिकारोगे तो उग़्ेतिकारो आवे कोई ने अप पामा नहीं हा रहे हैं। हॉ है तुम ले ही जाजे हैं। तुम ले हिजया। कोई नहीं आप पामा गज़े हैं। एक आथ में तपेली हैं एक आथ में खिरकाल है और जुनागट की बाजार में नरसे मैता एक हरी के भरों से जीवन जीने वाला जिनोंने सांस सांस हरी को अरपन किया था वो चल रहा है गठनकार कहते हैं मैतेली भी तपेली हाथे जो धरनी धरनू ज्यान दरी मैतेली भी तपेली हाथे जो धरनी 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 धरनू ज्यान दरनू अन्हें तपेली मां गीरे अन्हें एक टीपू डोडा ही नहीं एनू नाम ध्यान क्या वाएं अन्हें शुकदेव जी ने गी बरावी अन्हें आपेलू जनक राजाये क्या आखा दाम मां आटो मारिया वो अ तपेली ध्यान लू पते अन्हें पड़कोड़ आखा दाम मां आज ब्यूगा अन्हें तो बीक लागी तुम्हें क्यां पड़ी ग्याओ तो इब्चा वेच्यां हुदी नहीं पड़ू नहीं तर तो दर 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 दड़ी पड़े भाई मानस चे अने रमता रमता लड़ी पड़े भाई मानस चे अने हस्ता हस्ता रड़ी पड़े भाई मानस चे अने मारा हरी नी प्रतिगिना चे आंते यह प्रतिजानी ही नमे भक्ता प्रनस्यति योगी पड़े ज्यानी दनी पड़े, मामी पड़े, लेकिन अने शुगदेव जी के हाथ में तो केवल बात्र में ही घी रहाओगा, कर्ताल नहीं होगी नर्सी में ता इस से भी आगे जा रहा है कर्ताल भजाना और घी का एक बुंद नीचे न गिरना गिना वो ही सम्यक्चीत का परीचर है, योगस्चित वृत्ति मिरोधा स्वामी जी जाए खांदाल प्रभू हमारे स्वामी जी बहु कताब प्रभू बाबू जो साम्बलतो जो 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 स्वांत्या जो मैता जी खिर्तन करते करते निकले हैं एक घी का व्यापारी बैठा है और सुबह में नव साड़े नव बजे की बातें अभी मूरत भी नहीं हुआ है अभी दुकान खोली है और मैता जी को देख जये राजावल्लव बैता जी जये राजावल्लव क्या कोई काम बोले गी लेने आया ओ गी सासन गीर से कल ही ताजा दाने दार गी आया पिता का श्राद है की तरा जुमें तपेली डाली एक बाजू भार डाल करके तोड करें धड़ो करें पुरी तपेली घी से पर दी लोग आप जी अटला रूपिया शेट जी रूपिया नहीं है लेकिन एक वैश्नव का वादा है सुविधा होते ही व्याज सहीत में दे दूगा अब व्यापारी को लगा कि मारे आटली बदी उतावल करवानी हूँ जरूब मने आवली हूँ उत्साहफाटी निक्रिया अब आप भगरत यहने चाहां क्या रहे उगराणी है जवूं क्यम पर व्यापारी जात ओस्यार मेता जी पैसे की कोई चिन्ता नहीं आपके पिता का शराद होती हमारे भी तो पिता तुल्य है कोई बात नहीं लेज़ा लेकिन आपने कहा कि पिता का शराद है और आप तो भगवान को भोग लगाए बिना तो कुछ नहीं करें, बोले नहीं हमारे तो पहले ठाकोर जी, तो बोले गी तो शुद्ध हैं, लेकिन जरा धांकन खुला रह गया था ना, तो एक चुही गिर गई थी, चुही? नहीं, अपवित्र गी मेरे ठाकोर जी के गोग में नहीं चलता, शिर जी ले लो, ले लो एला ये तो होश्यारी करें, उंदर डी घीमा नोती पड़ी येनी बुद्धी मा पड़ी, उंदर डा वो घीमा पड़े ने, ये तो पाचा चोखा थी जाए, पन जैनी बुद्धी मा गरोड यू पड़े शे ने, येने बैतन जनम लागे हरी भजता, अंदर गुशता, ल लोले लोगी बस उसको तो येतना काम था, हम नीचों भी ने घी करने की बुद्धा है, हाथे लागी में दाठी हैं, मूछे लगे, ने अमा थी कांग शिकनुरी पुताना बूट ता न्या, अब आब बूटे ज पहुंचे, मूँकुटे ना पहुंचे साहिर, आगलवद्या, के मुख गोविंदे, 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 गूताने जो, तेरे मुख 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 गोविंदे, गो दूसरी दुकान पर गए वहां भी उस व्यापारी ने घी दिया लेकिन पैसे की बात आगते ही सब छटक जाते है और आदमी स्वारती है साहब हमा मड़ो तेम के माथा मांगी लोन माथा मांगी लोन अपड़े के माथा नी जरूब न थी पांच अजार रूपिया तो के यह नो वैत न थी तारा माथा नहूं कौबी नी भाजी कर भी पांच समय आने पर छटक जाता है वो संसारी और समय आने पर छटके नहीं उनका नाम सन्या से कपड़े कोई भी पहने आओ अग्यार ग्यारह बजगे कोई घी नहीं देता है जारा है बादरवानों ताप जुना गढ़ी ताप जिस रास्ते से रोज दामा कुंडशनान करने जाते थे मेता उस रास्ते की अंतिन दुकाँ वहां से गिरनार का मारग शुरू होता है तड़ेटी समी पे एव लाग्या करे छे के हजी क्यांक तारी करताल वाग्या कर एक वैष्णव जननू हाट जो धरनी धरनू ध्यां एक वैष्णव का अट सरदई वैष्णव उर्धवपुंड कर किया है तुलसी की माला गले में हैं इमांगदारी से व्यापार करने वाला सच्च नाराइन की कथान साधू वानियो मेता जी का प्रेमी था नर्सी मेता को आते देखकर अपनी दुकान से छलांग लगा कर दोड़ा बाप मेता जी आज मारो दिवस सुदे बाप जी हाथ में पात रहे क्या बात है मेरे पिता का श्राद्ध है मैं गी लेने निकला हूँ गी नहीं है पांत की रसोई में गी नहीं है हमारे पांस जहां गी लेता हूँ फिर से पैसे की बात आते हैं लोग गी निकाल देते हैं अरे बोले मेता जी जितना चाहिए गी ले जाओ बोले मैं पहले कह दूँ पैसे नहीं सुविदा होगी तो अरे मेता जी पैसे की बात बद छोड़ो जितना चाहिए गी ले जाओ लाओ तपे मेता जी ने कहा कि मैं मुफ्त नहीं लूँगा वैश्णव ने कहा कि मैं मुल्य नहीं लूँगा तो क्या करें मेता जी एक काम करो मैं आपको घी दे दूँ लेकिन आप एक दो किर्तन सुना दो किर्तन का नाम आया तो कहां शिराद कहां बाप कहां रसोल साथ बूल दया इतना ही तो चाहिए था कमर कसी नर्सी मेता ने अपने टोपी ठीक के तपेली व्यपारी ना थड़ा उपर आन नर्सी मेता है किर्तन ने शिरुवात कर जाए ये ओधा जाने रे एने आमें जाए ये यथा माम ये गीदा सुत्र का व्याक्या है ये ये यथा माम प्रभ्यंदे आमस्तथेव भजा मने जे रिते जे भजे एने उँये बजुष अमारे अनंद परसाद महात्माने भी कितने अख्यान लिके गुजराश ये ने तो विषारे येने हरी नाविषा एहरी नाविषारे येने हरी नाविषा एक के बाद एक किर्थन शरों परेशी ये वो धा जाने एने या में जाने है ये वर राधा जी नोरे वकानी ने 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 वर राधा जी ये ओधा जाएंगे तो ने यामे जाएंगे नमामि भक्त वत्सलां त्रिपांचीन कोमलं भजामि ते पदांगुजं अकामि नास्वधामदं ए निकाम शाम सुदरं कवामुनाथ मंदरं प्रफुल्लतं जलोचनं मदादि दोचमोचनं प्रलंब बाभु विक्रमं प्रपोक्रमे वैभवं निशंड चाण। सायतं धरं त्रिलोचनाय ए दिलेश वाउष मंदनं महेश काख खंदनं मुनिंद्र संत रंजनं पुरारी ब्रेंद गंदनं यह वो रास उपाड़ों मेताने जाए लोको आउता गया भीड़ामी वर्चण मोटू धत गई। सोगश्रिंग संबिशाल चताजूट चंद्रभाल गंग की तरंग माल भिमलनीर गाथे। आलोचन त्रैलाल लाल चंदन की खोई भाल की तुर्भुलाल गंदिर गर्जादे। अमुंदन की पंधमाल गिसक नर्दे प्रशाद पषितुदार गिसकमाल भर दयाल गाथे। ए बंबंबंबं डमरुवाद नारुवेव सर्वसाद शंकर महराज याद। कांडव नाचे ए जि संकर महराज याद। भूमत शक्ती घुमंड भूतन के जुम्ड जुम्ध भवकत आजत प्रमांड नाचत वैरूद। करधर त्रीशुलकुमंड राक्षस दल देत दन्द। भेलत शंभू अखंड डैकत दे। देवन के प्रभुदेव प्रगट सत्य अप्रमेव चतुरानन करत सेव नंधि समारी। घुंदर मुर्ती सम्रात हर दम जुग जोड़ी हात। भज हो मन भीमनात शंकर भारी। भलकत है चंद्रभाल, धलकत है नेन ज्वाल, धलकत है गलविशाल, उंडन माला। पर्मभत प्रनत पाल, नाम रटत सोनी हाल, काटत है काल फंद दीन दयाला। शोभे योगी स्वरूप सहत ब्रथा सीत दूप, धुर्जटी अनूप भस्मले पन धारी। सुंदर मुर्ती सम्रात, हर दम जुग जोडी हात, कजभू मन भीमनात, शंकर मारी। जटाकाका संदमंत अचि लिपनिर्जणी विओल वीचि वन्लरी। विराज मान मुल्धनी धगध धगध गच्च लल्ला लाट पर्ट पाव वेति शोर चैंच शेधरेरती पति छडंब मध धराः। धरो धरेंड नंदिनी विलास बंदु बंदुर सुरत्ति गंत संतती प्रमोध मान मानसे। क्रिपाकटाक्ष धोरणी निरुद्ध दुर्धरापदी क्वचिच्च दंबरे मनोविनोध मेत वस्ती। अखर्व सर्व मंगलाकलाकदंदु मंजरी रसप्रवाह माधूरी विज्रुम्भनाम धूरतं। च्रव मंगलाकरी रसफ दुर्धरापदंद इचलकों Pent także सरफ मेफ मनोन थे। जयत्वदा ब्रवी ब्रमा ब्रमत भुजंग मश्वसत दगत दगत विनिर्गमत कराल भाल हव्यवा धिमिद्धिमिद्ध्वनन मृदंग तुंग मंगला द्वनी क्रम प्रवर्तित प्रचंड तांडवा शिवा प्रफुल्ल नील पंकज प्रपंच काली मच्छता विडिम्प कंठ कंदरारुजी प्रबंध कंदरं स्मरचिदं पुरचिदं भवचिदं मखचिदं गजचिदांध कंठचिदं तमन्त कंठचिदं बजे एवाओ ऐसा किर्टन में रंग जम गए आजाब लोग एकत्रित हो गए भाव में नर्सी मेता डूबा है बारह बजने की तयारी एक किर्टन पूरा दूसरा पूरा अपना छोटा सा किवार खोल कर मैती प्रतिक्षा कर रही हैं पांच लोगों की रसोई बनानी है अभी गी नहीं आया क्या होगा एकदम दोड़ कर नर्सी मेता का पूजा की जो छोटी सी कोटड़ी थी उसमें जाकर ठाकोर जी के विग्रह के सामने अबला ने रुदन किया ए हरी मेरे पती तो बिल्कुल सादू भद्र भोले पुरूश है मैं कुछ शब्द बोल गई बड़े भाई के सामने तो चुप क्यों बैठा है शांत क्यों है अरे कुछ बोलो तो हमारी लाज नहीं जाएगी तेरी है कदी तो उफान मां कदी मजधार मां तो उफान अन धायरूँ जगाडी ने अने परवत्स मां मोजां उचाली ने पचाडी ने समंदर शांत ये वो तुथाई गयो को संतनी पेठे न थी जाने कर्यूं कई पाप नवका ने डुबाडी अवारी नवकाज खत्रे में क्या तो वही कुण ठेलिव बाप पक्ति करें पाताल मां अने अवाज उपर हम भड़ा इसाइब आज ना आज मोबाइल मां जो ही विवस्ताओं कहीं आँ बैतने में देखे का मंग उटकर उनके अमेरिका मां लाइन लागे तो भक्तना अंता करनी लाइन जानों लागे मरा बाद अब आज क्यों लक्ष्मी जी भगवन अकुरूर क्या चे गरूर जी क्या चे उद्दव जी कहां है सबको बुलाओ पारशदों को बुलाओ या सबको बुलाओ लेकिन है क्या भगवन इतने आप आतूर वल्भक्त राज नरसी पर भीड पड़ी है उसकी पत्नी के आंख मे आंसू है यह आंसू मुझे डुबो देंगे तयारी करो यादवो मानवी रूप नागरो ना रूप लए समस्त सामगरी साथ में लेकर निकलो जुनागर जाओ नरसी महता का घर पूछ कर जहां जगह मिले रसोई की तयारी करो और पूरे नाग पूरे समाज के भोजन की वि जब मानवी आन थाकोर जी नरसी महता का रूप लिया इसमें रस स्रुष्टी है इसमें भाव स्रुष्टी है उसी द्रश्टी से देखना और या ख्यानकार लिखते हैं अरे सेवक कारज सार अपने भक्त का कारिय निभाने के लिए आयवाते दी देवाधी देवजी अने भागोले रे आवी बूध एली धोयने नरसे नू रूप जी आभग्त वच्छल भगवान नरसे मेता का रूप लिया आवा समये जी आवे ने काम करवाई हरी जो होई ही हरी रूप और क्या ठाक और जी ए इटूकी दोती पहरी अंगर खूं माता उपर टूपी आत्मा गीनी तपेली हरी ना आत्मा अनकरश्टी निभावान देश्टी करता लई अने हरी आवे मैती राह जोता आता ठाकरजी नरसे मेता ना रूप मारा मैती लोग की अन मैती ने बोलना शुरू किया कि अकल का कोई ठीकाना है आप बारह बजे अभी रसोई की कोई और अभी आ रहा है और यहां प्रभू के भेजे पार्षद लोग उठ्टू लई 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 आवाश्टी नरसे मेता का गर कहां कि पहला चौरा पांसे ते निकड़ान बदाय बदाय पूचियों इला किया थी आओ जो कि हमने उकम थे नरसी मेता ना पितानु श्राद्ध छे एटले बदी सामगरी ना कि साइब अवे इश्वर ना इश्वर के संकल्प से सुरुष्टी उत्पन होती है साहब शुवार लागे आने रसोयो थवा लागी साहब पना तो ठाकोर जीना गर्नी रसोय कि दालनी सुगंद कोईली हुदी पोचे जुनागरती कोईली आम जाओ माना वुदर में बांटवां ना कोड़ा फूलवा मेडिया का सुगंद श्याद्ध आम शाहपूर जाओं बिन्यों सर्वोदय आश्रम हुदी सुगंद गई साहब आने साहब आवी रसोयो बादे कि सुगंद आई कि चौरे पर बैटे नागर ग्रोस्तों ने कहा अपने पवत्रुक कि बिटा मैता जी के घर जरा देखा ये लोग सब गए इस सब है क्या बच्चे गए और देख आए कि वहां तो इतना बड़ा क्या हैं तो ऐसा कर तेरी बाको बोल जा उसको कहा कि मैती को को काम हो तो मदद करने जाए और वो लड़के ने कहा और यहां उसकी माता जी मैता के घर जाती है और ठाकर जी के रूप में नरसे मैता खड़ा है बाप जी प्रणा पदारो पदारो मा पदारो लेकिन आज मेरे पिता का घर ठाकर जी के रहे मेरे बाप का श्रादूत तुलसी की एक चौपाई है जैने भरोसों राखोय ने आज चौपाई याद राख भी प्रणत्त कुटूंब पाल रगुराई इस्ष्वर्य एक ऐसा तत्वह प्रणत के पूरे खांडान को पालता है प्रणत कुटूम्ब पादर गुराई और ठाकोर जी के रूप में नर्सी मेता मैंने एक मेती तो कह रहे ही कि जल्दी गौर बापा को बुला लाओं और अभी घी लेकर लेकिन ठीक है जरा ये माता जी आई है वो तो अचाना काई है उसकी साड़ी ठीक नहीं है जरा एक साड़ी तो उसको दो माने एक मेती एक दो में आखी जिंदगी हेंडलूम परी साड़ी नहीं दाता रहे लेकिन ये सब रसोई की तैयारियां ये सब देखाना तो हुआ कि अब एकदम जा करके ठाकोर जी के मंदीर में साड़ीयों का देर पड़ा है मेती जाती है और अब कर्णा देर देखा इन में से 1 साड़ी ली तो बच्चे ने दादा को बात की कि मारे मा गई थी उसको साड़ी में तो सब निकार तो पता न शुकराँ तो मारे माने दादी माने बधान वुख्यो जाओ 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 ऑन के जो फटे-लंद्लूं कपड़ा परी अदुनि ठाकोर जी के रूप में वो गौर बापा को कहने जाते है अब नर्सी मेता का कुल गौर नान ये भी माढ मेड़ी इना उपे नान ये भी बारी अने एमा बैठरे लो कोत्रे लो है ये वह बैठरे नर्सी मेता के रूप में ठाकोर जी आ रहा है इला चुकरा हाँ हाँ आज नर्सी मेता स्वेम श्राद कर रहे है अपने पिता का और मुझे निमंत्रन देने आ रहा है आज तक कभी नहीं बुलाया और वो जिद करेगा हमारे तो आज और जिन्द की बार यजमान है तो वंशी दरे जरा नीचे का दर्वादा बंद कर दे दर्वाजो बंद करियो ठाकोन जी कि दू कि थारा मकान दर्वाजो नती बंथा तो तारा नसीब नो दर्वाजो नताए हांकण मारे नहांसी नकिद है बाप जी कोई अच्छू तूबह है यह मरी उगोशाद मेरे पिता का श्राद है आप पदारिये ना बड़े भाई के घर तो प्रतीश वर्ष जाते अरे कभी कुछ दिया है तुने लेकिन मैं भी तो आपका यजमान हुआ रहे कभी कोई डक्षिना दी है मैं तेरा गौर होने के लिए तयार भूले भगवन ऐसा मत करो बोले नहीं मुझे सबद रखना ही तो बोले एक चिठी में लिग दो कि नरसी तू मेरा यजमान नहीं मैं तेरा गौर नहीं इला छूक सुद्ध को दी जाती हो ऐसे ठाकोर जीने लेकर के अपने अब श्राद्य कराने वाला कोई उप्रोहित में एक नागर गुरस्त ओम नमस्षिवाई भी शुद्ध न बूल पाए गायत्री मंत्र भी लेकिन किसान लेकिन नरसी मेता पर और हाटकेश्वर पूरी भरोसे पूल लेकर खेत में जा रहा था ठाकोर जी के रूप में नरसी मेता नरसी मेता के रूप में ठाकोर जी और कहता है बाप जी आप Usually मेरा भांकी के आपका धरशन बाप जी मेरे पिता का अश्राद्ध हैं आप विधी करान लियाओं और होई लोग के मने गायतरी मंत्र पुरावर तो नहीं नहीं ब्रामन हुआ पाओं जिद करें ले गए ले गए लेकिन दूसरे मुप्रोहित को ले आओं बाप जी को बैठने के लिए सोने का पाटला दो लेकिन वो साड़ी वाला जो उसने देखा तो मैती जब मंदीर में जाती है तो वहां सोने के पाटले का धेर पड़ा था गोवर्दन परवत के लिए ऐसा माना जाता है भागवतकारों के हमारे योगेश भाई भी कहते हैं कि जितने लोग आश्राई में आते थे ने इतना गोवर्दन विश्त्रूत होता जा रहा था ठाकोर जी कौन इश्वर कौन कि जिस जितने उनके आश्रे में इतना वो अपने आपको फैनाता है क करिपा ने कोतडी हबरनिक क्या बना दी जो चाहे वहां से निकलता है कि तो ना ना पाटलवा श्रूत है कर्या के रूप में थाकोर जी के रूप में नरसी मेता ह। थाकोर जी उसने में मंत्र क्या बोलू कि ओम नमस्षिवाई को बोलो बाब जी राधा कृष्ण बोलो और वो विचारा भोला भद्रीक ब्रामन नर्शी मेता के वहाँ राधा कृष्ण या नमस्षिवाई जैसे बोलने गया और ठाकुर जी ने अपनी उंगली उनकी जीवपर अडाई त्यां मारुनें रूद्य मारीता श्रक श्रकशि उनकी लोक नकानि उनक्त जी जॉप minimize घरानें घराइ बोस्ते तोर्तला हुआने शोघ्जुके आटला एठुप लावन नर्शा कपा यॉपर नपको ये लोन अतनला नालिये मत्ला पुनी फल्ला नर्शिफल पाल लावन कष्ण स अब दो विधी कराए लुगा नागरों की नात भोजन के लिए आई वनशी धर के घर कोई नहीं गया शाब यहाँ ठाकोर जी नर्से मेता के रूप में सब को प्रणाम पदारो पदारो बाप जी बैटो सब को दो दो सोने के पाटले सोने के पाटले दे पाटले एक बैठने के लिए एक सामने सोने की थाली रखने के सब सोने सब को एक एक दोती एने सोनानी किनार आने एक एक उपर ना सोने की किनार सभी नागर गुरहिनियों को अबस्था के अनुसुर और उनकी स्थितिक अनुसौर ऐसे ऐसे रंग की साड़ियां दि किसी को यलो किसी को ग्रीन किसी को ब्लेक करब को साडिया पेलाई ना-ना जोक्राओने सहब येना मापना कपड़ा अरी एग्षिने गरे बढाना माप निकली से जिता है बसे एक्रच साहिप हाथ ही के मापना कि निर तौले तोडी तोडी थोडी हरे ना झाली सी ऱ कह न साध आतुवके जांए फिल्डाद्यु अध् आवा जुआ नियाव अवत होता एने एने जीन साइप्या आप संताना थार पन केवा मोटा आवा थार इमा तेर तेर वाट किया तेरे तेर वाट किया मा होना निचम ची बै किलो दूद हमा ये बडा हना लोता नियना उपर ढाकन हना अवजन्दार वाट क्यों पहला जे श्टील ना वाट क्या वजन्दार आवता था ये वार आपकेन मुक्या तरन तने माव रख रख नहीं पड़े लिए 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 सब सौने का तो इब रोस आउ तो नती अंदर-ंदर नागरो चर्चा करे कोक मोटा यजमानने पकड़ियो लागे से आ जगत आउसे मारा बाप नजरे जोए ने के वह आम थाई से तोई शंका किर्या करें नाम तुनिया कावा बैटा तोई खन खोद करें से ए खाई अनू खोदे पन बदा ने आए को डोड़ा अफरी गया हो आन याद वो पिरस्वा मेडिया तेर वाट क्या था चार वाट का मश्याप चार वाट का माँ दाड एक वाट का माँ दई नव एक माँ दूद के शरवाड किटला थिया दस ग्यार मों जे वाट को होतों ने एमा भज्यानी आरे खावनी चटनी अग्यार बार मों जे वाट को होतों एमा संभार अने तेर मों वाट को खाली रहे को जैने जे ले उए ले कानके मने आई वडू नहीं केटलों पिरस्वू यार काई तो भुलाई जाए नहीं यार मारे उबहुताई आग गरे गरे जम्मान उताई नहीं इतले इतली बदी वस्तु लोगों बनावे पच्छी अमा जे मने भावती वाई ने इजी लोगों भुली जाए अवे बिक्षा भाव मां मंगाई तो नह बिक्षा हारो निराहारो इतले मंगाई तो नहीं संकेत नों करें के भई मने आप इरसो इतले पच्छी हूं थाड़ मां जोया करूं लगबग बज्यात बुली जाए तो मने खीत चड़े क्या तमारे खावा मेटे बनाए बैए अपड़े जे खाऊं करके बदी वस्तु ब बनाविस्टने तो व्यक्षान लांबूती जे इटले तो में हम जी जाओ गर्मेन ना थाना कोबी नू थानू होई नहीं लाल मर्चाना थाना कटकी कहरी ए चुंदो चुंदो बॉल कहरी खाटी बढ़ जेवी कहरी बढ़ कहरी भाद भाद ना काचरियू गुवार ने तलेला थाना है काचरियू आपए तो पन ब्राह्मन ओवे राह जोई शक्ता न दियो दिरत न अंता विग्यो ए पिरहवानू बंकरोन खावानू चालू करवा एक तो सोडम कोईली हुदी पहुचे ली आनवजी यस्यांकेच विभाति भूदर्शुता देवापगा मस्तके भाले बालवि धुर्गलेच गरलं यस्यो रसी व्यालराट सोयं भूति विभूशन सुरुवरह सर्वाधिप सर्वदा अरवह सर्वगता शिवशिनिप स्रीशंकरा पा आतुमाम नमा पार्वती पते आन भोजन शरुद्यू साहेव पन जनमीला जीव ने जम आधी व्याधीन उपाधी वलगी पड़े एम ब्रामनो भोजन ने वलगी पड़े अठाट प्रकार ना लाडू गवना लोट ने तलिन मुठ्या तलिन लाडू एम आवतो जातो चण्यानों लोट शेकिन कख या लाडू गुंदरिया लाडू गॉल ना लाडू ठान लाडू बूरा ना लाडू अठाकोर जीन वईकुंठी भोजन छे साहेव पिरसान हुन पछी जे भोजन करवाला जाए साहेव थाकोर जीनों प्रसाद होई जेनी भूख न उगड़े ना बाग पूटी या जारे खादू एमुनतिक है तो साहेव अथा तो ब्रह्म जिग्यासा अने अन्नम ब्रह्मेद व्यजानाथ इरिते भूखो जागी से साहेव अन पछी कभी हो यह नूँ वरणन के रूँ साहेव मगन खावे पत्तीस राम चंद्रकु बत्त्री आणन राम कुआड त्रीश दाल त्रीश कतोरा मगन नामना बापा हता इपत्चिश लाडवा खाई गया मगन खावे पत्ती राम चंद्रकु बत्त्री राम चंद्र नामना गोर बापा बत्त्रीश लाडवा खाई गया आनन्द राम कुआड त्रीश आनन्द राम नामना बापा हता इपत्त्रीश उपाड़ी गया ए ब्रह्मन गंबने कूँ आई बहुत लाडू मंगवाई जी बहुत लाडू तुरिस कटोरा दाल पी गया जी हाथ मावे इमोड़ा माद लाड़ो दालनों कटोरो शाक अने हरी पीर से ही तो बजला अक्षाई पात्र बनी जाता हूं अबरे भरानू इटलू खादू साहे बहुत लाड़ो याद ही हमारे हरी राम मामा तरेड यावे अख्यान करतां साहे अबरे मन वारा तलबा तबला वगारता अने हना ख्यानों बजपन मामे सामर्ड़ा अज बहुत कहता था अक्टलू याद हतू आवदा हमारा हम तरनकलाक आम एक धारो के रस भंग न थाई साहे खजड करी दे एक वक्ता तरीके वक्तज के वह ए नहुँ अभीप्राया पी यह को कि अ statošवार को साई बहु कि अवाट तत अच दर्याद थेल साफेये वह ने दाल तो एंट Germans यह लीandi ंदड़ एक तरे मन अखेली थाली मुदर साङ़्ी नाखिए पूल स अथन को यहां थाया हम जातना यह कि यह विन्दार मांड़ी नाग्श कित लुदू ध्यु ब पीवश पाणी नी ये करामत छेवधी बाउखा दो आजमन थाई आज महता जे निचु तो जोई शक्ता न थे कोई आज आएं हूँ देखा दू मौडू फाड़ो जा भज्यां डीट यू देखाए आम तमें लैशा पॉंदर कि भज्यां डीट यू तम भज्यां डीट यू आट भूखाए अजय दन्य हो जाए हो अजब हो बाप जे अजय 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 नी चंशियो अलोटा अधाली अब दू हमबाड़ जो बाप जी अमा एक चंशी क्यां खोवाई जाई तो है अरे मारा बाप ठाकोर जी ना दरबार माय एठों में कोई दिवस राख्या नी आप आप आटलान अधाली यू इब दू तमारे मेताजी अलोई जावन हाँ इसाय विजे उपन ना हताने एमा एठा ठामड़ा बाइजे अजय ने ने डाल ना रगेडा उत्रे पंडू पर ने चारे बादे बादे शाक ने वासनों बदाना क्या कूँ अग को के पाटलो लिधान को के लोटो लिधान को के बीजानी बेचमच्चू लई लिदी तो वहला यानी इत्रन लई लिदी भू तुम हर भरते जातू तो साय गया में आटलू हनू मेल्यू तो युभा से इन छोकरान के इला धिरू मारा पगमा मारी मुझडी हावे तारा पगर खां पढ़िया रहे तो यह मां हूं बगडी जाए तो ही पगर मारा पगमा मुझडी छे के क्या मीचो नो तो जोई शक्तो है एला धिरिया ए धिरियो क्या है क्यो तिरियो नोई तो हीम तो यहा क्या इला मारा पगमा पगर खा यह तो बहुत दादा मारी नजर तमारी चोटली हामें चे उनीचे जोई शकतो नथी मारा बाप ए तुह जया लएजा जया हूँ आओ अवे मारा थी निशु जुवात नथी मने उपर नो माराग देखाई अवाद किया जैजे कार थे सब पूरा हुआ अब मैता जी के रूप में रहे ठाकोर जी ने सोचा कि अब मैं जल्दी प्रयान करूँ मैती अब मैं जरा दामा कुंड़ स्नान करके आओं फिर हम प्रमेती ने जरा उग्र भाशा में का कि जल्दी आना तमारू काई ठेकाणू ने ठाकोर जी द्वार का दीश हंसे कि मारू ठेकाणू वत्त तो शुका माईव वत्त साहिब जैना ठेकाणा नो होई ने ज स्वयापक ओई ठेकाणा वाला तो एक देशी थेंपेडिया होई जैना हरी व्यापक सरवत्र समाना जैनू कोई एक सरनाम न थी प्रेम होई जाथ परगड़व द्व ठेकाणा व्गिरनो हरी होई चल्दी आना और ठाकर जी निकले हैं साथ काम पुरा करें लेकिन वो ब्रामन देवता सब भोजन करके जा रहा है जैजेकार और सौने के बरतन और से वो वहीं से निकले जहां वो माढ मेड़ी उपर विला उपरोहित बैठा था जिसने लिख दिया था नर से मेरा यजमान नह है में उनका को ए ने टाजी मैरी बूलो मगे बाद और फार जी को लगा कि उसको कुछ नहीं दूंगा तो मेरे जाने के बाद मुल नर्सी मेहता को यह पूछेगा और वो विचारा कहां देगा उसको भी बहुत दिया और ठाकर जी वहीं से तत्रेव अंतरधियत वहीं से गोपी गीत में जैसे अंतरध्यान नहीं दिखता बंध हो गया वह जाये तो जाये कहां एक डेढ़ बज गया और वैश्णव की हाट के पांस मैता जी अभी भी किर्टन में डूगया है राधा राधा क्रेश्ण थोड़ी सभानत आई तो मैता जी ने पूछा हाँ शेड़ जी क्या समय हुआ बोले दो बजने के अरे बाब जी मेरे पिता का श्राद है गी तूटता है चल्दी चल्दी गीनी तपेले भरी दी देशे और मैता गी लेकर ए जी मूख गो मिन्दगो मिन्दगो प्रतिक्षा कर रही थी और मूल नरसे मेता गी लेकर आए मेती देर हो गई मेरा स्वभाव तो आप जानती है किर्तन की बात आती है तो मैं सब भूल जाता हूँ लो ये गी मैं जल्दी दिक्षित को बुला लाऊं सब को बुला दो व्यक्ति को और मेती ने रोश बरे स्वर में का कि अब तो हद हो रही मजाक की कोई सीमा होनी चाहिए अभी अभी दामा कुंडस्नान करने की बात करके आप मेरे से गए पूरे जुनागट को भोजन करा करके गए और फिर वो ही तपेली वो ही मेती हाँ पिता का शुराद हो गए पूरा जुनागट बोजन करके गए जाइजे कार हो गए कौन था वो आप ही तो थे मैं तपेली निचे पड़ी दिवाब मेती मैं था हाँ तो पहले एक बात बताओ वो मैं था तो आपने मुझे को समझ कर कुछ खरी खोटी तो नहीं सुनाई कुछ भला बुरा क्यों न बोलू तो जो मैं था वो कहां गया तो ले नाने का बहाना बना कर मैं थी मेरे हरी ने मेरी लाज रहती करताल लेकर मैता जी ने दोट दी दामा कॉंड की वहां आकर ख़ड़ा प्रभू तो अंतर ही धोचुके हाथ उपर उठा कर कहा है कि पूरे जुनागट को बोजन करा कर गया और मुझे भूखा रखेगा तो और कृष्ण की आबद्धिता थी नर्सी के साथ कि जब कैदारा गाएगा तभी मैं प्रगट होँगा कैदारा से जुड़ा था और नर्सी मेता ने उस समय कैदार छेड़ा है तुम दाने हो दिखा तुम दाने हो दिखारी हो तुम दाने हो दिखारी हो कैदार छेड़ा और कहते हैं ठाकोर जी वहां प्रगट होते हैं दर्शन दिया है प्रभू सबको भोजन करें रस लिजिएगा और हमें भूखे मेरे बाप का श्राद तब तक नहीं पूरा होगा जब तक आप इस दौनों आकर मेरे घर भोजन न करें लक्ष्मी नारायन पदारे शीव पार्वती पदारे ब्रम्मा ब्रमानी पदारे इतने युगल आये हैं मैती देख रही है साहब कुटुम्ब मा एक संत पाक है आखा पकाने तारी देशाहब एक नरसी मैतो ठाकोर जी ने जैसा व्याख्यान में नहीं लिखा लेकिन मुझे लगता है मैंने आज तक कहा भी ने लेकिन मुझे लगता है कि तब ठाकोर जी ने नरसी मैता को कहा होगा कि मैती को कहो हमने जो रसोई बनाई वो न परोसे से तुझे घी लियाए ओछे ने यहां थी पकवान बना अने वी तपेली नुगी ते दिवसे चुला उपर चड़ाई उशे मानेक मेतिये अने यहां थी यहां जे मिठाई बनावी अशे इमारा हरी ने पिरसानी साहे पन जा पंगत नी तयारी अन मैता ने ठाकुर जी इसारो करें मोटा भाई ने बोलाओ वनसी धर जिन तो कोई जम्मा गयोद नुद नुद लाडवानी चोक्य पर फाल युलेलें माइख्यू उड़ाड़ा गाम्ड़ा मामाम करता है तुम जो लाडवानी चोक्य जम्मा निवारोई नत ब्याचना आमामाँ मोटाम पान यहां तो ना जो युजाई ना जिवाई निवाई निवीज जेवई निवीजेवेश ने आवारोई मोटा हावे लाड़ा कला तेग यहां पिजना माट तुरोग शीरो करीन कव्ड़ावे एवा कभाग्या है काना मानसों एवाभुखाडवाई ना पंगेत्मा पहला बेच्छाई कि गरमा गरमा वे तो यह पिरस वान वाई भार्ण निया भार्ण खाली सुए। कि अज्द अगजा कर ठीजा है। कि ए पक्रेस भाज में पहली कि हुते हैं कि पार्ण निया भाज शरू करें तो यह पर कुरू तो यह पूरू थेखियों। पच्छी बता को जह हम सुर्य चंदरनी वच्चे राहू बही क्यों तो पुरान निकदाम हम आगाबा साकरनी वच्चे बही जाए और बही बाजूती पीर सावे क्या आवे न्यात पूरू थे जाए माख्य उड़ाड़ता था नर सिमयता जाई जे उड़ाबाई आपकी कुरुपा से आप इतने वच्चन न बूले हो तो मेरे भरोसे की कसोती ना हो आप धारे बावी अने बाए को बुनाया हारा दिवसो प्रभू सहारा दिवसो मानी प्रगती ना दिवसो उन्नती ना दिवसो होए निया तमारू बगारणी होग में पहला बुला जोग वडिलों ने तेजी से भूलता नहीम नंक्य था का वडिले मारोऊँ और बगार नारो पन तारा कुलों मोभी जह है रहे जरीके पंक्ति में नर्सि मेता का भाई और भावी बैठा कि अतिशे करे अपराध नर्सयया तारोग हतिशे करेओ अपराध कर जए गुना माफ, अमारा अतिशे करें अधिशी दर्ना मुखमा व्या ख्क्यान करे सब्दों क्या है इस्टा भोजन करेज अब हम एक्यानों में नान पड़ा महा बहु सा बजी आख्यान पूरु दाए करे हमारा हरी राम मामा आरती करा रहे है अठ्धन में आरती तो मुझो हो ए राम यारती होने लगी है राम यारती होने लगी है जग मग जग मग जोत जली है राम यारती होने लगी है जग मग जग मग जोत जली जए सियाराम लछिमन भरत शत्रू घन सियाराम लछिमन भरत शत्रू घन सनमुक बैठे हनुमान जती ए राम यारती घोने लगी है जग मग जग मग जोत जली जग मग जग मग जोत जली तुझे आवशे ते तो जम शे अमने प्राण खकी एगाम शे निंदा करवा मेटे आओ स्वागत है प्राण जगाए तो अली मवाली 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 आपके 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 अमना खबर पड़िक टपे ले जी वहां है चे चे आप अपले नहरा जी करें पहिसा घणा आवे विध्या विहार में हो साई ले बाई कौनी यती हाँ ए दिला आ टपे ले जा अने बपोरे घरे थी आमा घी भरी ने नाप जी अने मने खाली आपी जे व्यास्पिट खाली ने भरी करी ना पहिसा हो गिया मना आप जी अपना दिजेट लो पर हमां तो ब्या किलो भी उजाए पनते है अला भाई मोटी जे पंड़ना ही पुरे पुरी बिर जे अने टीपू जो पिड़ियो तो पाशी ली ली जे अने पारू सपने तुटेंगे हरी नाम से या हरी दर्शन से मुह निसा सबसुप निहाया देखे या ससमय अनेक प्रकार आराम सचिरा नंद दिनेशा माहीतर मोह निसाल रवनेशानी राम् था माहीतर मोह निसाल रवलेशा कल्योग में परमात्मा के नाम की प्रधानता है सत्युग में ध्यान की प्रधानता त्रेता में यगन की प्रधानता युगानो कुल साधन बताएं शास्त्रकारों द्वापर में हरी पूजन अर्चन की प्रधानता तली में केवल और केवल प्रभु का नाम और में वहीं से आ मुहबत ही मजहब होना चाहिए सहाब स्नेह और प्रीट का सेतु बने प्रभू के नाम से प्रेम का सुत्र से ही सब नाम लो पगवान रामानुज आचारिय तो कहते हैं कि दुनिया में कोई भी बस्तु का नाम का पहला अर्थ हरी वाचक होता है बाद में उप्योग वाचक अर्थ हो जाता है रामानुज को कोई करताल बता है तो बोले ये राम है फिर उसके बाद उसका उप्योग के रुप में अर्थ हरी नाम है तो प्रभू के नाम की महिमा को स्वामी जी ने राम चरितमानस में गाई है और नाम से सपने तुटे उसके बाद सिता राम जी की बंदना की सब बंदना करते करते राम नाम महराज की बंदना की और उसके बाद जहां राम कथा का आरंब होता है वो कथा का थोड़ा करम समझ ले आप जानते हैं तिरत राज प्रियाग में कुम्भर मेला लगता है एक बार तिरत राज प्रियाग में महा कुम्भ हुआ सब लोग महां एकत्त्रीत हुए बरदवाज रुशी के आश्रम में सब मिले कल्पवास करके कुम्बस नान करके सब विदा होने लगे आखीर में जाग बाली कमनी परविवे की सबी संतों को विदा देने के बाद यागनवलकजी विदा लेने लगे तब बरदवाज जी ने चरण पकड़ करके रूक लिया बाबा आप न जा मेरे मन में एक जिग्यासा है और आपके हाथ में सभी शास्त्र हस्ता मलक है आप रुक जाई ठहरे पुजा की सनमान के बोलो बरदवाज जी अब ब्रह्म जिग्यासा करते है अद्विद्धी प्रणी पाते इन परिप्रश्नेन सेविया इस वेदी को निभाते हुए महराज मुझे इतना ही आपको पूछना है कि ये राम तत्व क्या है जिस राम का नाम महादेव निरंदर अविनाशी होते हुए जपते हैं विनाशी लोग जपे समझ में आए संतत जपत संभु अविनाशी सिव भगवान ज्यान गुनरासी ये राम तत्व क्या है एक राम के बारे में मुझे पता है कि दशरत जी के पुत्र बन में जाना पड़ा सिता का कोई अपहरन कर गया राम को रोश आया उसने रावन को मार दिया वो राम के बारे में मैं जानता हूँ लेकिन शीव के जो इश्ट है उपनी शद तक जिस नाम की महीमा गाई गई वो राम क्या है दशरत का बेटा वो ही वो है कि कोई बिलग है क्या है याग नवल्क के सामने भरदवाज्य की जिग्यासा गुस्वामी जी ने मानस में लिखी प्रभू सोई राम की अपर को जाही जपत त्रिपुरारी सत्यधाम सरवग्य तुमा कहहूं विवेक विचार आप सत्यधाम है आप सरवग्य है भगवन आप मुझे विवेक से बताईए कि राम तत्व क्या है याग नवल्क मुस्कुरा है महराज आप राम के सच्चे प्रेमी हो मेरे से आप राम के गूड चरित्र सुनना चाहते हैं इसलिए मूढ की तरह प्रश्ण करते है लेकिन आप जैसा जिग्या सो राम चरित्र सुनना चाहे तो मैं अवस्य यहां प्रयाग की भूमी पर बैठकर अरामायन का गान करूँगा शुरोता बने भरद्वाजी और वक्ता है याग्णभलक अराम कथा का आरंब करते समय सबसे पहला चरित्र शिव चरित्र उठाया राम चरित्मानस में वैसे तो कहीं चरित्र है लेकिन पांच चरित्र परदान है शिव चरित्र शिव में भवानी का चरित्र भी आ जाता है सती का चरित्र क्योंकि वागर्था विव संप्रिक तो यह दोनों एक है शिव चरित्र दूसरा राम चरित्र तो यह है ही और वालमी की जी तो सीता है सीता का ही चरित्र महत है ऐसा वाल विकी जी की उद्गोशना तो राम में सीता का चरित्र भी समाहित है गिरा अर्थ जल बीच सम कहियत भिन्नन भिन इस न्याई से तो शिव चरित्र राम चरित्र तीसरा है भरत चरित्र रामायन में खासी जगह लेकर बैठा है भरत चरित्र चौथा है अनुमंत चरित्र और पांचवा है बाबा भुसंडी जी का चरित्र ये पंच चरित्र की ये कथा है शिव यागनवलक को पूछा गया है राम चरित्र लेकिन श्री गनेश करते हैं शिव चरित्र से यही तो वैश्नाव और शैवो के बीच का सेत्र है कैसे भी राम चरित्र मान सेत्र का ही शास्त्र है जोड़ो तोड़ो ना अब सोचिए शिव जी से राम कथा कहलवाएंगे तुलसी तो शिव कथा कह रहे हैं शक्ति सुन रहे हैं कथा राम की वैश्नाव की कथा है कितने को जोड़े जा रहे है तो शिव चरित्र से राम कथ का श्री गनेश होता है राम है मंदीर शीव है द्वार वहीं से तो अंदर जाना जा सकता है अनुमान चालीसा में लिखा है राम दुवारे तूम रखवार और हनुमान जी शंकरावतार है वानलाकार विग्रह पुरारी तुलसी कहते है अरुढुका उतार हो कि राम हदुवारे तूम रखवारे अनुमान्स होता जा देडर बजार को जे हादा भरमा द भार म सुग रहों है सई-मेमे यक बजए तो पुरा करना होता है लाई टेलिकास Learn बाड़ा बाड़ा इंटो हमने के घाड़ा बार गया तेली दित पेली हाथ हमें अवे नरसी मेधा ने अटला कलाक नू बाननो तुरिए मने अर दोपनो कलाक नू बानन नरे अमान वाए इसौ तो शंकर नू चरीत रियाग नवल कमाराज भरत बात जीने चाले कैसे कर दो, इतस ही आए जोचावसफा करते एकजा मता हंऩाघ, झाल जा हु़िए थी कर्म करस्की अए कrit मैं पुद्ट मैंने वोड़ हां जाकि वी बीभारट यजी खुबर टेало! झाल जोगाए जो जए पुद्ट श्रकावसफा दो बोले नित गडियाल तमारी पांशे तमार जोई ले उजो इनमने तोडी नेक्या गयरों से सुना तुमने गयरों से कहा तुमने कुछ हमसे सुना होता कुछ हमसे कहा होता किसी भी व्यक्ती के बारे में दूसरों को मत पूछना कुद को पूछिए गहरों से सुना तुम ने, गहरों से कहा तुम ने कुछ हमसे सुना होता, कुछ हमसे कहा होता मैं मारी गडिया ऑफमा जो ही त्यारे खबर पड़ी कि माप कर 내가 आज नर्सी पेताना पिताना श्रादन उजे बोजन चे ये नामे आद तमे बदा जम जो बदा हरियर कर जो आज नी कथाने विराम आप वेना पेला एक भी ने नादा आज ये रादा रादा कृस्ण राधा, राधा, राधा कृष्म, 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 राधा Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna मारा ठील अरे कृस्णा अरे कृ्ष्व्ष लिस्या फ्रिस्ञा कृस्णदी् WOW अरे यार अरे यार अरे यार 뭍र जाव जां नाम् कारे अरे कृस्णा म्रे कृस्णा कृ्रिष्टा कृ्रिष्टा कृ्रिया अदें हरे राहा शेला हाइना मгиया वानत अनाय सब्त करन लाधा मुंदल भूले रारी नखान सीता सबीत दूसरे दिन की राम कथा यहां विराम ले रही हैं कल सुबह साड़े नौ बजे फिर भगवच्चर चा करेंगे भाव से राम जंड भगवान की श्रिबाल कृष्ण भगवान की सद गुरू भगवान की नमहा आर्वति पत्ये करणा नखनकी ठुच्चर चाहें का थिर भगयाद में आर्व पत्यावर में कितावर्ट में mai करिके सुछाद मुक्चर चाहें कादाबाकार्ट में भगवच्ट प्री गत्री ऍारी कर दो कलना है गर्दाए डन जाच आई पर टोनिभन के लोगने आख dol खेंता है, मृट्म महां सिंगानी जोगत की जोड़ाते है, मार्ण मृटी प्रेंगयत के मेंघ़। कर दो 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 प्रिश्चनिका महलनी मौरार। कि लेखो बनादाधि आसार्ट युपार्लhésitez नियक्त्त मैं कर्सुने खुज्ण कुछत्त शब्यूज्दोס कि आपरामटचाह कराबग्थ ने फॉवफ पर लेखोर्टог classified आपर सुर्फ औरिके विम्लोड मरेखोर्फ शिकारुषं माराजिते आलो शिपने, प्रतिकानिक अलो शितने, आतिकानिक मुझे शितने, आतिश्टी शितने, दावणे कुछ। कावत गंध्मा दिर्गमु बिनार, मान देख विज्ञान जिशार, रुप्सान कादी सिश्तर्थार, परनिपावन सुथ देखिनार। मार देटिश में या अखने नाचने या बत देरे देरे कुरान अश्क नस शरो साथ नसमार तरिंगान नोरस मुनिगान राइस मार अंसे संग कावत संगत संभु भवानी मार अंसे संभु निग्यान या स्वा अंसे संभु भवानी कावत उचोदी दरती तारती श्री अंसे बनी वाला हादनी पिशे असी की सुभवस्टिवाद मुभती हुभती की दरना उन्हों पुरिती आदुखाद में समय की हादी मुभती एन झाला हादनी आदवांग अार स्भार उंपय की आदुखाद थत्वनड में समय के आ्ड़ाद हादनी आदे एक पांप Silver आदी मुवतीं आदीं कर दो बजनाम राम राय को संबल निसंबल को सखा असहाय को बजनाम राम राय को बजनाम राम राय को मां ये बाप बूखे को अधार नीराधार को मां ये बाप बूखे को अधार नीराधार को से तो भव सागर को हे तो सुख सागर को से तु भव सागर को दे तु सुख सागर को बज नाम राम रायको बज नाम राम रायको